हेलो फ्रेंड्स, बहुत स्वागत है आपका आरडब्ल्यू के इस शानदार प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं डॉक्टर संजन कुमार, आपके लिए तैयार आर ओ ए आर ओ के बैच के साथ। मैं पहली बार इस प्लेटफॉर्म पर आपको आज संबोधित कर रहा हूं और बहुत ही सौभाग्य का दिन है कि आज शिक्षक दिवस भी है। मैं भी अपने सभी गुरुजनों को इस मौके पर बहुत ही नमन करता हूं और उनका जो आशीर्वाद मेरे ऊपर रहा है, मैं मान के चलता हूं कि अगर कुछ भी मेरे पास है तो वह उनका ही परिणाम है, उनके ही मेहनत का परिणाम है। आज शिक्षक दिवस के दिन दोहरी भूमिका है। एक तो मैं भी शिष्य की भूमिका में होता हूं जब मेरे गुरुजन मुझे कुछ सिखा रहे होते हैं। दूसरा, आप जैसे बच्चे होते हैं जिनको कि मैं संबोधित कर रहा होता हूं, जो अपेक्षा रखते हैं कि जो कुछ मैंने सीखा है वह आपको भी कुछ डिलीवर्ड करने की कोशिश करूं, कुछ देने की कोशिश करूं। जितने भी बच्चे जुड़े हैं, पहले तो मैं सबका स्वागत करूं आ, क्योंकि मैं नाम सबका नहीं ले पा रहा हूं। आ, कुछ बच्चे आ, देख रहा हूं लेकिन नाम नहीं ले पा रहा हूं क्योंकि बहुत तेज़ी से चैट चल रहा है। लेकिन आप निराश मत होइएगा, जैसे ही एक ठहराव का बिंदु आता है वहां पर फिर मैं आ, कुछ बच्चों को संबोधित भी करूंगा और उनके क्वेरीज को भी लूंगा। याद रखिएगा कि जब भी क्वेरीज की बात होती है, जो ऑफलाइन कमेंट बॉक्स होता है वह सबसे बेहतर प्लेटफॉर्म है शिक्षक से बात करने का। बहरहाल, मैं बात कर रहा था शिक्षक दिवस की, और आज शिक्षक दिवस है और आज ही के दिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोग्राम आपके चैनल पर शुरू हो रहा है। एक तरह से आप देखें तो यह सिविल सेवा की तरफ आप शिफ्ट कर रहे हैं। यह सिर्फ आर ओ ए आर ओ का बैच नहीं है, बस एक झलक है कि आप अब यहां से लेकर के सिविल सेवा, जिसको I S I P S आप कहते हैं, वहां तक आप शिफ्ट करने के मूड में आ चुके हैं। आर ओ ए आर ओ को बड़ी आ, बड़ा एग्जाम नहीं है इन द सेंस, जब हम यूपीएससी की बात करते हैं तो वैसे सीटें थोड़ी कम होती है तो संघर्ष अधिक हो जाता है। दूसरा है कि जब उचित गाइडलाइन भी नहीं प्राप्त होता है तो यह संघर्ष और भी बढ़ जाता है। मैं अंकित सर का बहुत शुक्रिया व्यक्त करता हूं कि उन्होंने यहाँ पर यह प्रोग्राम शुरू किया और मैं भी इससे जुड़ने का मौका पा सका। कल भी मैं आपके चैट को देख रहा था कि आप अपने सबसे लोकप्रिय टीचर जो नवीन सर हैं उनको भी ढूंढ रहे थे। लेकिन मान के चलें कि जब प्लेटफॉर्म पर आते हैं, मैं भी आपके लिए बिल्कुल नया हूं, एक कोऑर्डिनेशन के साथ सब कुछ लेकर के आगे चलने की कोशिश की जाएगी। चूंकि अंकित सर ने मुझे सिविल सेवा के क्षेत्र में आ, मेरे अनुभव को देखते हुए मुझे यहाँ पर मौका दिया है। एक जो अनुभव रहा है कि कैसे बच्चों के साथ उनके सिलेबस को भी पूरा किया जाए, अच्छे तरीके से पूरा किया जाए। यह अनुभव जो मैंने लगभग पंद्रह से बीस साल के दौरान अनुभव गेन किया है, मैं चाहता हूं कि वह अनुभव आपके साथ भी शेयर किया जाए और अपने स्टाइल में। अपना स्टाइल मतलब होता है कि मैं आपकी कमियों को अच्छी तरह से समझ पा रहा हूं। रोज मैं बच्चों से ही इंटरेक्ट करता रहता हूं। मान लो कि दिन में अगर आठ घंटे की क्लास हो रही होती है तो आठ घंटे की क्लास में मैं और आप साथ होते हैं।
तो आपसे भी बहुत कुछ सीखने का मौका मुझे भी मिलता है। मैं मान के चलता हूं कि जब तक आप नहीं रिएक्ट करते हैं, जब तक आप नहीं बताते हैं कि क्या समझ में आया क्या समझ में नहीं आया, एक शिक्षक के लिए पथ प्रदर्शन हो भी नहीं सकता। अगर आप केवल यही कहते रहें कि नहीं नहीं आप बहुत बढ़िया है, सब कुछ अच्छा है, मुझे सारी बातें समझ में आ रही है, मुझे थोड़ा सा डाउट वहां पर हो जाता है। मुझे लगने लगता है कि पता नहीं बच्चा सारी बातें समझ पा रहा है या नहीं समझ पा रहा है। क्यों? क्योंकि जिस एग्जाम में आप बैठने जा रहे हैं वह एग्जाम आपके लिए ऑलवेज टफ होता है। टफ इसलिए नहीं कि जानकारी का अभाव है, बल्कि बहुत कम सीटें होती है, और टफ इसलिए कि आपको अंतिम सिलेक्शन लेने में दिक्कतें तो होती ही होती है। ऐसा तो है नहीं कि जितने बच्चे बैठते हैं सभी सेलेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पर एक शिक्षक की भूमिका बढ़ जाती है। और आज शिक्षक दिवस के दिन मैं आपसे एक वादा करूं, या आप भी मुझसे एक वादा करें कि दोनों मिलजुल करके क्लास को आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि एक्टर तो आप हैं, आपको ही एक्टिंग करना है। मैं पीछे से डायरेक्शन दूंगा, पूरी टीम आप देखते हैं कि खड़ी है आपके पीछे। उस दिन इंट्रोडक्शन वाले भाग में थोड़ा सा बोलने का मौका मिला था, वहां पर मैंने आपको बताया था कि जो कॉम्प्लिकेशंस हैं एग्जाम के, वो सारे कॉम्प्लिकेशंस मेरे होंगे। बस आप केवल मेहनत करने के लिए खड़े होइए और मेहनत करने का वादा करके पीछे मत हटना। आप अपने ऊपर बस विश्वास करना कि आप सफल हो सकते हो। पता नहीं कितने बच्चों ने यह बातें अपने जेहन में बिठाई है। अभी भी मेरी बातों को आप ध्यान से सुनना और यह वादा अपने आप से करना कि चाहे जिस भी एग्जाम के लिए आप फाइट कर रहे हो, वह एग्जाम आपसे जरूर निकलेगा यदि आपने सच्चे दिल से, सच्चे मन से प्रयास किया है। यहां पर कोई आराधना, प्रार्थना, उपासना ये काम नहीं देने वाला है जो आप मंदिरों में जाके करते हैं। आपको काम देगा आपकी मेहनत, सिलेबस के हिसाब से आपकी तैयारी, और कुछ नहीं चाहिए इसमें, नथिंग, कुछ नहीं चाहिए, बस इतना ही चाहिए। आशा करता हूं कि सारे बच्चे मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। जितने भी लॉट ऑफ बच्चे, इतने बड़े पैमाने पर बच्चे जुड़े हुए हैं, मैं इनका आपका बहुत शुक्रिया व्यक्त करता हूं। अब आते हैं जरा पॉइंट पर कि जिस बैच के लिए आज डेमो की क्लास शुरू होने वाली है वह डेमो किस विषय की होगी। तो आप देखते हैं कि यह इतिहास विषय के लिए आज यह डेमो क्लास होगी। ध्यान रखेंगे कि यह डेमो क्लास ऐसा नहीं है कि आज हमने डेमो ले लिया और फिर नए सिरे से आपकी क्लास शुरू होगी। यह क्लास आपकी आज से शुरू है उन बच्चों के लिए जो अभी भी डाउट्स में हैं कि पता नहीं कैसे टीचर होंगे, क्या पढ़ाएंगे, क्या रणनीति होगी, होगी नहीं होगी, चले जाएंगे। कभी कभी बच्चे ये भी रिएक्ट करते हैं कि आप तो मतलब अलग अलग जगह पर थे, लेकिन वह एक अलग मुद्दा होता है, वह एक अलग चरण होता है और विकास का वह चरण है। कभी जहां मौका मिले वहां पर आकर के खड़े होते हैं। उद्देश्य केवल यही होता है कि आप जैसे बच्चों को टीच कर सके, आप बच्चे जैसे बच्चों को थोड़ा अपने अनुभव का फायदा दे सके।
यह जो डाउट है कि यह डेमो क्लास है, इस डाउट से आप निकल जाइएगा, इसलिए कि यह एक आपका नियमित क्लास है, यानी आज से आपकी क्लास शुरू हो रही है। तीन दिनों तक यह क्लास चलती रहेगी और तीन दिनों के बाद यह क्लास आपके एप्लीकेशन पर शिफ्ट हो जाएगी। यानी आज क्लास वन है, भले आप जो बच्चे एडमिशन नहीं लिए हैं उनके लिए वह डेमो वन होगा, लेकिन है यह क्लास वन, फिर two and three, Monday to Saturday class में लगातार उपस्थित रहेंगे। और चाहे वो टेस्ट हो, चाहे वह किसी भी रूप में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन रहा हो, चाहे वह डिटेल्स में बताने की बात हो, सब कुछ यहां शेयर करेंगे, जिसको मैं जनरली कहता हूं रीड थिंक एंड प्रैक्टिस। आप पहले रीड करते हैं, थिंक करते हैं। थिंक करना बहुत जरूरी है, नहीं तो आप रटते रह जाएंगे, आपसे इतिहास तो खैर बिल्कुल भी नहीं संभलेगा। और फिर आप लगातार प्रैक्टिस करेंगे, हर चैप्टर के साथ प्रैक्टिस करेंगे, हर सब्जेक्ट के साथ प्रैक्टिस करेंगे, तो इससे धीरे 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 आप में परफेक्शन आता चला जाएगा। चलिए औपचारिक रूप से आगाज करते हैं आज के इस सेशन का, जो हिस्ट्री से शुरू हो रहा है। इतिहास विषय चूंकि थोड़ा सा लेंदी है, लेंदी का मतलब है प्राचीन भारत अपने आप में एक बहुत बड़ा सेगमेंट है, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत तीनों एक बड़ा सेगमेंट आ जाता है, इसलिए इसके क्लास के ड्यूरेशन को थोड़ा सा अधिक रखा गया है। जैसे दूसरे क्लास आपको वन आवर्स के होंगे, ये लगभग डेढ़ घंटे की क्लास आपकी हो जाएगी। आशा करूंगा कि आपको बोरियत फील नहीं होगी। मैं कुछ रटवाऊंगा आपको नहीं, कुछ भी एक भी शब्द मैं रटने के लिए आपको नहीं कहूंगा, ये गारंटी है। इसके बाद आप देखना कि आपको खुद ब खुद सारी बातें याद होती चली जाएंगी और मैं अपेक्षा रखता हूं कि लगभग सेवेंटी परसेंट बातें तो उन बच्चों को भी याद हो जाएंगी जो पहली बार क्लास में यहां पर ले रहे हैं। जब क्लास की शुरुआत करते हैं तो जो प्रोग्राम है उसकी भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। इसको आप अन्यथा मत लेंगे कि जो प्रोग्राम आपका लॉन्च किया गया है अंकित सर के द्वारा, वह प्रोग्राम असल में क्या है और इसके फी ड्यूरेशन के बारे में भी आपको बता देना जरूरी होगा। यहां एक चैट मुझे बड़ा अच्छा लगा, जब बच्चों का चैट मैं देख रहा था, वह चैट बहुत ही भावुक कर देने वाला था। उसमें उस संबंधित बच्चे ने लिखा था कि मैंने सोचा ही नहीं था कि, मैंने कहा था कि कम फी रखेंगे और मैंने सोचा नहीं था कि इतना कम फी रखेंगे, ये मैंने भी नहीं सोचा था। बात यहां फी की नहीं है, बात यहां पर सिलेक्शन की है, जो सब लोग मिलकर के प्रयास करेंगे। आप जानिए, एक रुपया भी अगर फी आपने दिया है ना, वह भी आपके लिए बहुत ज्यादा है अगर आपने मेहनत नहीं की या आपको सही तरीके से नहीं पढ़ाया गया तो। एक रुपया भी आप खर्च नहीं कर सकते हैं, व्यर्थ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपका समय बहुत कीमती होता है। यही तीन से चार साल का समय है जबकि आप बहुत बढ़िया कर पाएंगे। उसके बाद धीरे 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 आप डिक्लाइन करते जाएंगे, या तो कहीं प्राइवेट नौकरी में जाना चाहेंगे, चाहेंगे किसी तरह से जीवन सेटल हो जाए। बहुत सारे बच्चे तो गलत रास्ते पर भी चले जाते हैं, आपने अपने ही समाज में देखा होगा। इसलिए आप इस पर चिंता मत कीजिएगा। जो बैच आपका शुरू हो रहा है वह आज से, वह हिस्ट्री से होगा, इसके बाद फिर ज्योग्राफी होगा। यह शेड्यूल आपके पास जा चुका है कि पूरे दिन आपकी क्लासेस चलती रहेंगी। और यह डेमो क्लास क्लास वन है, जो बच्चे एडमिशन ले चुके हैं वो भी ध्यान से देखेंगे।
अधिकारी बैच है आपका अपर निजी सचिव जो एपीएस बैच है। जैसा कि बच्चे कह भी रहे थे कि मुझे एपीएस बैच के बारे में थोड़ा सा डाउट रहता है हमेशा कि ये कोर्स पूरा होगा या नहीं होगा, तो आप निश्चिंत रहें, यह आपका कोर्स बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्यूटर टेस्ट के साथ लाया गया है। ट्रिपल नाइन का फी था, ट्वेंटी परसेंट ऑफ है अभी कुछ दिनों के लिए, तीन चार दिनों के लिए रखा गया है। अंकित सर ने विशेष रूप से अनुरोध किया था कि मैं आपसे थोड़ा सा इस पर भी चर्चा कर लूं कि दो तीन दिन के बाद ये फिर फी आपका ट्रिपल नाइन में आ जाएगा। हालांकि ये भी फी कम है, लेकिन तब भी आप चाहें तो और भी लाभ उठा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपका टू सितंबर से ऑलरेडी प्रारंभ हो चुका है, जिस दिन हम लोगों ने पहला बैच लिया था। आर ओ ए आर ओ का बैच है जो अधिकारी बैच है, प्री और मेंस का, जिस बैच में मैं यहां पर खड़ा हूं और यहां पर आपको इतिहास विषय में पढ़ाने वाला हूं, वह आपका ट्रिपल नाइन यह भी है, लेकिन ट्वेंटी परसेंट ऑफ है। इसका भी रजिस्ट्रेशन दो तारीख से शुरू हो चुका है। इसके लिए भी आप, जो बच्चे ऑलरेडी आ चुके हैं, आ ही चुके हैं, जो बच्चे आना चाहें वो भी आ सकते हैं। दो तीन दिन आप क्लास देख करके भी आ सकते हैं। और यहाँ पर जो प्री मेंस और कंप्यूटर टेस्ट यानी एपीएस का बैच भी इसमें इंक्लूड हो जाता है, वह आपका लगभग फिफ्टीन हंड्रेड का था, लेकिन अभी छूट मिल रही है तो आपको ट्वेल्व हंड्रेड में पड़ेगा। यानी कोई भी बैच लें आपको ट्वेल्व हंड्रेड से ज्यादा नहीं देना है, यह ध्यान में रखें। अब आते हैं, बारी आती है आपकी इतिहास के विषय की। ये आपके सारे फैकल्टी है, आप जानते हैं, हिस्ट्री है मैं पढ़ा रहा हूँ, मैडम है आ, आरुषि मैडम है, वो ज्योग्राफी पर आपके लिए है, यूपी जीके के लिए है, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए बहुत बेहतरीन टीचर है, इकोनॉमी एंड सोशल एस्पेक्ट्स जो है वो मोनिका मैडम पढ़ाएंगे, और हिंदी मैडम ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद है। एक कंबाइंड अप्रोच लेने की कोशिश की गई है जिसमें कि अनुभव भी साथ हो और आपको यहां से ले जाकर के सिविल सेवा की तरफ शिफ्ट किया जा सके। देखते हैं कितना फायदा मिलता है आपको, क्योंकि जब तक रिजल्ट नहीं आता है तब तक मेरे कहने मात्र से कुछ नहीं होगा कि मैंने बहुत अच्छा पढ़ा दिया या बहुत अच्छी सोच मेरी है, मैं बहुत बड़ा विद्वान हूं। ये कुछ भी नहीं है, सब कुछ है आपके ऊपर। अगर आप अच्छा रिजल्ट देते हैं, आपका रिजल्ट करवाने में अगर आप महसूस करते हैं कि मेरी भूमिका रही है, तभी मेरी सफलता सुनिश्चित होती है, अदरवाइज नहीं। मैं कुछ भी बोल लूं वह आपके काम का नहीं होगा जब तक आप ये इस बात को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। ये आपके फैकल्टी की का परिचय हो गया और यह आपका बैच हो गया जो आज मैं शुरू करने वाला हूं। इतिहास को जनरली हम लोग क्या करते हैं, एक सामान्य तरीके से पढ़ने की कोशिश करते हैं। मैं यह नहीं कहता हूं कि बहुत अधिक विशेषज्ञ होने की आवश्यकता है इतिहास पढ़ने के लिए, लेकिन हां, थिंकिंग जो नेचर हमारा इतिहास के प्रति है वह तो परिवर्तित होना ही चाहिए। चूंकि मैंने वनडे के एग्जाम को तो नहीं बहुत टैकल किया है, सबसे जो लोएस्ट एग्जाम होगा वह आपका आरओ ही होगा, और यहां से लेकर के यूपीएससी और यूपीएससी में भी हिस्ट्री के ऑप्शनल को पढ़ाने के दौरान और बच्चों से बात करने के दौरान जो मैंने जरूरत महसूस की, कि जहां तक हो सके इतिहास को सिंप्लीफाइड रखा जाए। सिंप्लीफाइड होने का मतलब यह नहीं होता है कि मैं केवल आपको फैक्ट्स पढ़ाऊं। सिंप्लीफाइड होने का मतलब है कि सरल तरीके से सारी बातें बताई जाए ताकि बच्चे फैक्ट्स के जाल में ना फंसें और कॉन्सेप्ट के साथ वह फैक्ट्स अपने आप उसके पास आता चला जाए और वह फॉरएवर याद आता चला जाए। आप ऐसे जीवन की किसी घटना को याद कीजिए, उस घटना की अक्षरशः बातों को आप अभी भी रिकॉल कर पा रहे होंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि उस घटना से आपने बेहतर अंडरस्टैंडिंग बना ली है, इसलिए आपको वो बातें बहुत तेजी से याद हो रही है। इतिहास भी तो घटनाओं का ही अध्ययन करना होता है ना, और उसको अगर हम फैक्ट्स के माध्यम से याद करें तो याद रहेगा। आज याद करेंगे, कल खत्म, परसों खत्म, जब भी आप दस बार पढ़ेंगे तब भी ग्यारहवें दिन वो खत्म हो जाएगा। इसका मतलब है कि अगर इतिहास को हम बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर लेते हैं तो फिर ये कभी भूलने वाली चीज नहीं होगी। जो बच्चे मुझसे पढ़ चुके हैं ऑलरेडी हिस्ट्री, शायद इस बात को रिकॉग्नाइज करेंगे कि मैंने इस प्रक्रिया को सिंपल बना दिया है। ध्यान रखिएगा, मेरे पास पीपीटी बनाने का पर्याप्त हुनर है, मेरे पास हजारों लाखों क्वेश्चन पड़े हुए हैं, चूंकि लंबे समय से मैं यही काम कर रहा हूं। लेकिन जिस बैच में मैं जा रहा हूं ना, उस बैच के हिसाब से मुझे फिर से वर्क करना पड़ता है। इसका कारण है क्योंकि हर बैच का डिमांड अलग अलग होता है और हर साल यह डिमांड परिवर्तित होता चला जाता है। जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को देखते हैं तो एक जो समुचित शिक्षक होगा, जो अच्छा शिक्षक होगा, वह हमेशा इस बात का ख्याल रखेगा कि कैसे पैटर्न हमेशा परिवर्तित होता रहा है, हमेशा प्रश्नों के पूछने की प्रवृत्ति में अंतर आता रहा है। आप बच्चे अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को देख रहे होंगे तो इस बात को महसूस कर रहे होंगे। जब मुझे अंकित सर के द्वारा दायित्व दिया गया कि आपको आरओ के लिए इतिहास विषय पढ़ाना है, मुझे थोड़ा संकोच हुआ इसमें, क्योंकि जनरली क्या होता था कि जो ऊपर की क्लासेस होती है, यानी यूपीएससी या आप पीसीएस को ले लीजिए, यूपीपीसीएस को भी ले सकते हैं, दोनों का पैटर्न लगभग समान है, मैं कभी इस पर अलग से बात करूंगा। वहां देखेंगे तो वहां आपको विश्लेषणात्मक क्लास लेने की सुविधा मिल जाती है। वहां पर जब आप पढ़ा रहे होते हैं, थोड़ा सा बियॉन्ड जाकर के पढ़ाते हैं तो बच्चों को भी बहुत मजा आता है और जो शिक्षक होते हैं वह भी संतुष्ट होते हैं कि हाँ, मैंने बच्चों को सही मायने में इतिहास डिलीवर्ड किया है। अदरवाइज बड़ी मुश्किल हो जाती है जब फैक्ट्स के साथ साथ चलते हैं। तो जब तक मैंने आरओ के क्वेश्चन को गंभीरता से नहीं देखा था, तब तक मेरे मन में भी यही अवधारणा बनी हुई थी कि आरओ का क्वेश्चन बहुत ही सामान्य होगा और वन लाइनर टाइप का होगा। जब मैंने क्वेश्चन को देखा, गंभीरता से देखा, पूरे सिलेबस के हिसाब से क्वेश्चन को देखा, मुझे समझ में आया यह क्वेश्चन इतना आसान नहीं होगा बच्चों को टैकल करना जितना आसान कि लोग समझते हैं। यह एक बहुत छोटा सा एग्जाम है, आरओ का एग्जाम है, समीक्षा अधिकारी का एग्जाम है।
इतना आसान यह प्रश्न सॉल्व करना होने वाला नहीं है। इसका कारण है, कारण यह कि प्रश्न की जो प्रकृति रही है वह फैक्चुअल भी रही है, कॉन्सेप्चुअल भी रही है। एसर्शन रीजन वाला क्वेश्चन जो कि अब यूपीएससी भी नहीं पूछती है, वह क्वेश्चन भी यहां पर मैंने देखा और बड़ी मात्रा में देखा। वन लाइनर क्वेश्चन भी है, स्टेटमेंट वाला भी क्वेश्चन है और एसर्शन रीजन वाला भी क्वेश्चन यहां पर मौजूद है। ये तीनों क्वेश्चन अपनी अपनी प्रकृति के अलग अलग स्वभाव को दिखाते हैं, मतलब अलग अलग स्वभाव की क्या क्वेश्चन होता है। जब आप वन लाइनर क्वेश्चन बना रहे होते हैं तो आपको बहुत कुछ फैक्ट्स आ, मतलब बहुत कुछ कॉन्सेप्ट याद करने की जरूरत नहीं होती है और आसानी से आप क्वेश्चन को आप टैकल कर सकते हैं। हो सकता है कि एक दो फैक्ट्स आपका गलत हो जाए, लेकिन मोटे तौर पर आप बना लें। लेकिन जब एसर्शन रीजन वाला होता है, जिसको कि कारण कथन वाला जब क्वेश्चन आएगा, जब उसको देखेंगे तो आपको वाकई शंका हो जाएगा कि पता नहीं हमने इतिहास पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। और मैंने देखा ऐसे लॉट ऑफ क्वेश्चन यहां पर हैं। क्लास की शुरुआत मैं करूंगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से ही, ताकि मैं आपको बता पाऊं, समझा पाऊं और आपसे करबद्ध अनुरोध कर पाऊं कि बेटा जब आप इतिहास पढ़ने के लिए आप मुझसे कमर कस चुके हैं तो आपको करना क्या है, आपको थोड़ा सा समय इस पर व्यतीत करना है। रटवाऊंगा नहीं, मैंने पहले ही कह दिया है। लेकिन जो क्वेश्चन की प्रकृति हमारी रही है जिसमें कि आपको लॉट ऑफ कंफ्यूजन हो सकता है, क्या उसे दूर किए बगैर आगे बढ़ना संभव होगा? क्या उसको छोड़ दें ऐसे कि जो होगा बच्चा अपना देख लेगा? मेरे बस की बात तो नहीं है। मैं चाहूंगा और बहुत मैं शुक्रिया फिर से एक बार अदा करूंगा अंकित सर का, उन्होंने यह कहा है, उस दिन भी मैंने इस बात की चर्चा की कि आप इतिहास पढ़ाने के दौरान समय का ख्याल मत रखना। अगर डेढ़ घंटे की क्लास है तो क्लास तो खैर डेढ़ घंटे की होगी, लेकिन ड्यूरेशन अगर थोड़ा सा अधिक भी हो जाता है तो आप उसके लिए चिंता नहीं करना कि आप बच्चों को थोड़ा अच्छे से ही इतिहास को पढ़ा दें। वैसे तो आपने बहुत अच्छे से अभी भी पढ़ा है, नवीन सर हैं, सारे टीचर आपके यहाँ पर बहुत अच्छे हैं, लेकिन मैं भी अपनी रुचि के हिसाब से उसको पढ़ाने की कोशिश करूंगा और देखता हूं कि इसमें कितनी सफलता मिलती है। अब आप आरओ के लिए कमर कस चुके हैं तो जरा आप अपने फील्ड को देखिए, जिस बैटल फील्ड में आपको उतरना है, जिस युद्ध भूमि में आपको उतरना है, वहां पर कैसे कैसे योद्धा इतिहास विषय से जुड़े हुए हैं। यहां मैंने प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों का एक तरह से ले लिया है, आ, मानक बना लिया है, क्योंकि दोनों आपको क्वालिफाई करना है। तो जरा क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन को अभी मैं सॉल्व नहीं करवाऊंगा, सिर्फ मैं क्वेश्चन को दिखाऊंगा, क्योंकि मैंने पढ़ाया नहीं है तो मैं कैसे अपेक्षा रख सकता हूं कि आप उसको सॉल्व करें। आप सॉल्व कर भी देते हैं तो आवश्यक नहीं है वह क्वेश्चन आप सही कर ही पाएंगे, और फिर नहीं करेंगे तो लगेगा कि फ्रस्ट्रेशन हो रहा है। तो मैं क्वेश्चन सॉल्व नहीं कराऊंगा, सामान्य एक आंसर बता दूंगा। आप अभी इस पचड़े में पढ़ना भी नहीं कि मुझे क्वेश्चन सॉल्व करना है।
क्योंकि मैं चैप्टर बाय चैप्टर आके लेके चलूंगा और फिर चैप्टर जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जब आप उसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ ये बहुत ही आसान था, इतना भारी भी नहीं था जितना कि शुरुआत के दौर में मुझे देखने में लगा था। जरा क्वेश्चन को देखिए, जो क्वेश्चन कुछ मैंने लिया हुआ है। पहले तो इस मैप को देखिए। देखिए एंशिएंट इंडिया का मैप मैंने क्यों लगाया है इसकी चर्चा मैं आगे करूंगा, क्योंकि जब टाइम आज बच जाएगा, क्योंकि आज डेमो क्लास भी है, बहुत सारी इधर उधर की बातें भी आज करनी होती है। तो डेमो क्लास के बाद अगर समय बच गया तो मैं इस मैप के ऊपर आऊंगा, मैप के ऊपर दिखाऊंगा कि आपको क्यों एंशिएंट इंडिया का मैप देखना चाहिए और मैप के थ्रू ही आपको इतिहास विषय का अध्ययन करना चाहिए। यहां तो मैं कहता हूं कि भूगोल के थ्रू भी आप इतिहास विषय का अध्ययन कर सकते हैं। आपको याद होगा, शायद बहुत सारे शिक्षकों ने भी आपको बताया होगा कि हिस्ट्री क्या है, मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट। क्या है यह? Mother of all subject, mother of all subject. अब ऐसा क्यों हो जाता है कि मैं कहूं, आप कह सकते हैं कि आज शिक्षक दिवस के दिन अपने ही विषय को आप बढ़ा चढ़ा करके प्रस्तुत कर रहे हैं, कह रहे हैं मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट, ऐसा कैसे? यहां मैं आपको स्पष्ट रूप से संकेतित कर देना चाहता हूं कि मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट इसलिए कहते हैं कि इतिहास का विषय चूंकि हम पुराने घटनाओं के अध्ययन के तौर पर ही लेते हैं, वहां पर केवल हम चेंजेस को नहीं लेते, कंटिन्यूटी को भी देखते हैं, यानी निरंतरता और परिवर्तन दोनों को देख रहे होते हैं। चाहे वो समाज में परिवर्तन आया हो, चाहे वो अर्थव्यवस्था में परिवर्तन आया हो, चाहे वो राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन आया हो, या उस राजनीतिक व्यवस्था की निरंतरता रही हो, तो आपके लिए जानना फिर आसान हो जाता है। अगर आप इतिहास को पढ़ते हैं, इसका मतलब है कि इकोनॉमी के बेसिक्स को भी आप पढ़ रहे हैं, ज्योग्राफी के बेसिक्स को पढ़ रहे हैं, पॉलिटी के बेसिक्स को भी, सामाजिक समाजशास्त्र के भी बेसिक्स को आप पढ़ रहे हैं। ध्यान रखिएगा। इसलिए आप, मैं एक उदाहरण यहां पर दूं, जैसे आप कहते हैं राजन, एक शब्द आता है राजन। अब राजन का मतलब तो राजा होता है, कोई बड़ी बात नहीं है यह समझना। लेकिन अगर गूढ़ अर्थों में देखा जाए तो आप राजन शब्द को यहां से व्याख्यायित करिए, राजन हो जाएगा महाराजा और फिर यहां पर हो जाएगा महाराजा धीराज हो जाएगा, महाराजा धीराज। बात तो कमोबेश एक ही है, चाहे महाराजा कहिए, महाराजा धीराज कहिए, चाहे राजन कहिए, फर्क क्या पड़ता है, सब तो राजा को ही इंगित करता है। लेकिन क्या सच में ऐसा ही करता है? क्या सच में इसके साथ कोई फिलॉसफी नहीं है? क्या सच में इसके साथ एक डेवलपमेंट नहीं दिखा रहा है? क्या सच में राजा की शक्ति और शक्ति को कम होते और बढ़ते हुए नहीं दिखाया जा रहा है? जब मैं साथ लेके चलूंगा तो आपको बताऊंगा कि कैसे यह होता है। जैसे राजन में हम एक शब्द देखते हैं, क्या लिखा हुआ है? जन शब्द लिखा हुआ है। क्या लिखा है? रा प्लस जन। मैं यहां पर लिख देता हूं, मान लो कि मैं एक पेज पेज ऐड कर देता हूं। यहां पर क्या होगा? राजन। राजन में हमने क्या शब्द यूज कर लिया? रा प्लस जन। अब यह जन शब्द क्या है?
जन शब्द से अगर देखें तो जन से यहां पर देखेंगे आगे बनेगा जनपद, फिर आगे बनेगा महाजनपद और फिर यहां पर बनेगा आपका साम्राज्य। तब जाकर के हमारी राजनीतिक प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। जन से ऊपर भी एक देखेंगे तो यहां पर आ जाएगा आपका कुल की अवधारणा। क्या है ये अवधारणा? अभी आप कंफ्यूज मत होइएगा कि मुझे तो पता नहीं है, ये सब कुछ आप ही को पता होने वाला है। क्योंकि आज इंट्रोडक्शन की क्लास है तो मैं एक ओवरव्यू आपको देना चाहता हूं कि क्या समस्याएं आपके सामने आती है और जब आप क्रमबद्ध ढंग से नहीं पढ़ते हैं तो क्यों आप इतिहास विषय में सबसे कमजोरी महसूस करते हैं या लगता है कि आपको इतिहास विषय इंटरेस्टेड नहीं लग रहा है। मैं आपका इंटरेस्ट पैदा कर दूंगा और ये मैं आपसे जरूर वादा करता हूं। अब देखिए, जन क्या है? राजन का हो गया। अब यहां से अगर देखें तो महाराज हो जाएगा, महाराजा धीराज यहां से आना शुरू हो जाएगा, या यहां से महाराजा धीराज, यानी जितनी बड़ी, जितने बड़े क्षेत्र हमारे बढ़ते चले गए उस राजा की शक्तियां भी उतने बड़ी बढ़ती चली गई। यहां पर आकर के हमने सम्राट कह दिया, साम्राज्य से सम्राट बन गया। यह क्या होता है? यह क्षेत्र बढ़ते हुए क्षेत्र को दिखाता है कि एक राजा के पास कितना शक्ति है, कितने बड़े क्षेत्र पर वह शासन कर रहा है, और जब वह क्षेत्र बढ़ेगा यहां उपाधि भी आपकी परिवर्तित होती हुई चली जा रही है। कोई सामान्य सी बात, इसको आप रटने लगे तो रटने में कितनी सारी कठिनाई हो जाएगी, आप ये समझिए। मैंने बस ऐसे ही रैंडमली एक उदाहरण आपको दे दिया, लेकिन सबसे पहले जैसा कि मैंने वादा किया, मैं कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को आपको दिखाऊंगा ताकि आप सीरियस हो सकें, बहुत ज्यादा सीरियस हो सकें कि जिस एग्जाम के लिए आपने एडमिशन लिया है आठ सौ रुपया दे करके या लेने वाले हैं, वह एग्जाम आपको वैसे ही हवा में निकलने वाला नहीं है। भले आप अपने अभी आईएएस का एग्जाम नहीं दिया है, हो सकता है कि आपने सोचा भी नहीं हो, लेकिन टेम्परामेंट उससे कहीं ज्यादा ही रखना पड़ेगा, कम नहीं रख सकते हैं। एग्जाम सरल है, अगर सारी बातें आप समझ में जा, समझ जाते हैं तो आपको एग्जाम निकालने में कोई कठिनाई नहीं होगी, लेकिन टेम्परामेंट तो सेट करना पड़ेगा ना। हंसते खेलते, रील्स देखते, सब कुछ करते हुए आप चाहेंगे कि पढ़ाई कर लें, यानी जीवन का सभी सुख आप करते रहें, प्राप्त करते रहें, और तब चाहें कि पढ़ाई करें और पढ़ाई करने के बाद आप सफलता प्राप्त कर जाएं, तो आप भूल जाइए ये सब होने वाला नहीं है। जब आप किसी आप बड़े लक्ष्य की तरफ जाते हैं तो आपको त्याग तो करना पड़ेगा, वैसे चीजों का त्याग करना पड़ेगा जो आपको पढ़ाई में डिस्ट्रैक्ट करता हो। यह ऑनलाइन माध्यम है जिसके माध्यम से आप बड़े-बड़े या जो वैसी फैकल्टी जो कि आपके गांव के आसपास अवेलेबल नहीं है, उससे भी आप बहुत ही कम पैसे में, आप समझिए आठ सौ रुपये कुछ भी नहीं है, तो आठ सौ रुपये के बदौलत आप ऐसे फैकल्टी के साथ जुड़ पा रहे हैं। या तो ऑनलाइन एजुकेशन का एक तरह से क्रांति ही कहा जाएगा ना।
इससे बड़ा रिवॉल्यूशन नहीं हो सकता है और यह रिवॉल्यूशन आपके दरवाजे पर है। बस आपको करना क्या है, आपको बस सीरियस होना है और लगातार साथ बने हुए रहना है। यहां तक बातें क्लियर हुई बच्चे? एक बार गुड मॉर्निंग में देख लेता हूं सभी बच्चों का कि कोई परेशानी हो तो आप कभी भी, जैसे अभी आपका टेलीग्राम चैनल बन जाएगा तो आप उससे जुड़ सकते हैं। यकीन करिए कि मेरे पास कोई भी आंसर, जो भी आप मैसेज भेजते हैं वह अनरीड नहीं होता है, कोई भी आंसर अनरीड नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है बच्चे, कोई भी मैसेज अनरीड नहीं होता है। जो एप्लीकेशन होता है वहां पर जाएंगे और वहां पर आप टेलीग्राम चैनल का लिंक प्राप्त कर सकते हैं, उससे जरूर जुड़िए सभी बच्चे, क्योंकि वहां पर मैं खुद महसूस मौजूद रहूंगा और मौजूद रहने के बाद आ, मैं आपके सवालों का उत्तर भी दूंगा। मैं ही नहीं बल्कि जितने भी फैकल्टी हैं आपके, जितने भी मैनेजमेंट के लोग हैं, सब लोग टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध रहेंगे ताकि आपको वर्चुअली कोई दिक्कत यहां पर नहीं हो। तो क्या आप तैयार हैं? आप मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को आपको दिखाऊं, क्योंकि असल में जाना तो वही है अपने आप को। जब वहां जाएंगे तभी पता चलेगा कि असल में आपको करना क्या है। अभी तक तो बातें कुछ अच्छी है, मैंने एक लाइट वे में भी बहुत सारी बातें की, लेकिन अब आते हैं थोड़ा सा एंट्री करते हैं और देखते हैं कि आपके पास समस्याएं क्या है जिसका समाधान आप मेरे माध्यम से प्राप्त करना चाहते हैं। समस्या समस्या का मतलब है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग देखेंगे और जो समाधान होगा, जो पढ़ाई कराई जाएगी उसके हिसाब से होगा। जरा क्वेश्चन को देखें कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाता है। ये मैप भी क्या है इस पर मैं आगे चर्चा करूंगा और अगर मुझे समय आज मिल गया मैं बताऊंगा कि इस मैप को मैंने क्यों डाला था और क्या इसकी महत्ता होगी आपके इतिहास के विषय के अध्ययन। नेक्स्ट चलेंगे, देखते हैं क्वेश्चन। पूर्व वर्षों के प्रश्न को मैंने सामने रखा है। अब देखिए, कुछ प्रश्न मैंने मानक रखे हैं, या ऐसा नहीं है कि मैंने जितने भी प्रश्न थे, कठिन प्रश्न थे, सरल प्रश्न थे, उसको मैंने सामने लाया है, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन की जो प्रकृति रही है उसको सिर्फ मैंने सामने रखने की कोशिश की है। आप सिर्फ देखें, अभी सॉल्व मत करिएगा। अगर सॉल्व कर पाते हैं बहुत ही शुक्रिया, लेकिन अभी सॉल्व करके दिमाग मत लगाइए क्योंकि अभी पढ़ाई आपकी नहीं चल रही है। यह सिर्फ आपको मैं रणभूमि, जो आपकी रणभूमि है, युद्ध भूमि है, उसके जो आपके प्रतिद्वंदी हैं उनको मैं सिर्फ दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। यह आपका प्रतिद्वंदी है, इससे आपको पार पाना है अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो। सबसे अच्छी बात यह है, जैसे सिविल सेवा में देखते हैं, यूपीएससी में या यूपीपीसीएस में आप जाएंगे, आपको दो तरीके से तैयारी करनी होती है, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप का होता है और मुख्य परीक्षा सब्जेक्टिव टाइप का होता है। दोनों का नेचर अलग-अलग हो जाता है, यद्यपि सब्जेक्ट एक ही होते हैं उसके बावजूद।
तो पढ़ने का ढर्रा भी थोड़ा चेंज करना पड़ जाता है। लेकिन यहां सबसे अच्छी बात है कि आपको दोनों भाग ऑब्जेक्टिव है। एक एसे का पेपर है, वह तो आप मेरे ऊपर छोड़ सकते हैं कि सर ने दायित्व तो दिया है कि मैं ऐसे पेपर में आपको हेल्प करूंगा, तो एसे आपके लिए बहुत ही मजेदार होने वाला है। मैं जल्दी ही आ, सर से अनुरोध करूंगा कि एक एसे के लिए भी डेमो क्लास आपके लिए लगा दिया जाए। मैं एक एसे आपके साथ सॉल्व करना चाहूंगा और फिर आप देखेंगे कितना कंफर्टेबल आप हो जाते हैं। हो सकता है कि लास्ट जो डेमो होगा मैं सर से अनुरोध करूंगा कि वह एसे का ही लगा दे, मैं उसे टैकल कर लेता हूं किसी दिन, ताकि आपको एसे वाले भाग में भी आ, पता चल जाए कि कोई दिक्कत नहीं। आप प्रश्न को देखिए, देखिए ऐसे प्रश्न जनरली क्या होता था कि पहले यूपीएससी में पूछे जाते थे और वह भी ऑप्शनल वाले भाग में पूछे जाते थे। प्रश्न यहां देखिए, कथन और कारण वाला पूछा गया और पूछा गया है नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को कथन और दूसरे को कारण कहा गया है। अभिकथन क्या है? विंध्य क्षेत्र में पाषाण युगीन लोगों ने नूतन भूतल काल के अंत में गंगा घाटी में प्रव्रजन किया था। देखिए इसका इंग्लिश वर्जन नहीं है तो मैं आपको समझा देता हूं। होता क्या है कि जो विंध्य का एरिया आप देखते हैं, विंध्य क्षेत्र देखते हैं, विंध्य पर्वत देखते हैं, जैसे आप ऐसे भारत का लेते हैं, मान के चलते हैं कि ये एरिया आपका एक भाग ऊपर हो गया, एक भाग आपका नीचे हो गया। इसी के संदर्भ में यह बात कर रहा है। विंध्य क्षेत्र के पाषाण युग लोगों ने नूतन भूतल काल के अंत में गंगा घाटी में प्रव्रजन किया। और दूसरा है कि जलवायु परिवर्तन के काल, इस काल में शुष्कता का चरण प्रारंभ हुआ था। दोनों सही है, ए आर व्याख्या भी करता है, दोनों सही नहीं है। ए आर की व्याख्या नहीं करता है या आर ए की व्याख्या नहीं करता है। ए सही है, आर गलत है, और ए गलत है, आर सही है। ये चार कूट जनरली आपको मिलते हैं एग्जामिनेशन हॉल में। क्या आप बच्चे इस प्रश्न को टैकल करने में सक्षम है? क्या इस प्रश्न को जो कि कथन कारण, अब यह भी सही है और यह भी सही है, क्या ये इसकी व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा है, या ए गलत है, आर गलत है, एक सही है, आर गलत है, आर सही है, ए गलत है? यह सबसे टफेस्ट क्वेश्चन आपका माना जाता है। मैंने सोचा सबसे पहले सबसे जो भारी क्वेश्चन है वही मैं आपके सामने रख दूं। देखिए, जब आप पुरापाषाण काल पढ़ेंगे, जब पैलियोलिथिक एज को पढ़ रहे होंगे, उसका अध्ययन कर रहे होंगे, उसके बाद यह प्रश्न आपके लिए आसान हो जाएगा। होता क्या है कि जब हम पृथ्वी की बात करते हैं तो पृथ्वी शुरुआत के दिनों में बहुत ही गर्म हुआ करता था, गर्म होता था, धीरे धीरे इतना टेम्परेचर, फिर गर्म से धीरे धीरे ठंडा हुआ और टेम्परेचर इतना अधिक बढ़ आ, कम हो गया कि एक तरह से बर्फ के युग की अवधारणा आ गई, जिसको आइस एज कहते हैं, हिमयुग कहते हैं, कि चारों तरफ बर्फ ही बर्फ भरा हुआ है। तो जिस तरह से पृथ्वी गर्म थी वहां पर भी जीवन का की उत्पत्ति संभव नहीं थी। उसी प्रकार से यदि बहुत ठंडी परिस्थितियां होंगी तो भी जीवन की उत्पत्ति संभव नहीं होगी।
तो जहां पर टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हुआ, आइस एज का प्रभाव कम हुआ, वहां पर कुछ हद तक हम क्या देखते हैं, जीवन की शुरुआत हो जाती है। ऐसा नहीं है कि यह केवल एशिया में हुआ होगा, ऐसा नहीं है कि यह केवल अफ्रीका में हुआ होगा, ऐसा नहीं है कि यह केवल यूरोप में या अमेरिका में हुआ होगा। जब इतिहास पढ़ते हैं तो आपको होल में पढ़ना है। आप केवल यह भारत मत सोचिए कि जब मैप आपका होगा तो वह पूरे होल वर्ल्ड को लेकर के चलेंगे। मान के चलते हैं कि यह हमारा मैप, जैसे कि मैंने आपकी कहा, ये मैप आपका दिया हुआ था इस परिप्रेक्ष्य। मान लीजिए ये वर्ल्ड का मैप है, जहां लैटिन अमेरिका देखते हैं, नॉर्थ अमेरिका देखते हैं, एशिया देखते हैं, यूरोप देखते हैं, एशिया का पूरा पार्ट हो गया, अफ्रीका यहाँ, सॉरी ये अफ्रीका का पार्ट है, लैटिन अमेरिका यहाँ है नहीं, लैटिन अमेरिका का मैप इसमें नहीं लगाया हुआ। यहां पर अगर हम देखें तो केवल यह तो नहीं कह सकते हैं ना कि सभ्यता का विस्तार इसी क्षेत्र में हुआ, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी सभ्यता का विस्तार हुआ होगा, क्योंकि लगभग परिस्थितियां सब जगह एक समान रही होंगी। लेकिन जलवायु का भी परिवर्तन अपने हिसाब से डिपेंड करता है। अगर यहां से कर्क रेखा गुजर रही है, अगर यहां से कर्क रेखा गुजर रही है और जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे तो ठंड की मात्रा बढ़ती जाएगी, या नीचे जाएंगे तो ठंड की मात्रा बढ़ती जाएगी। क्या आप ज्योग्राफी भी पढ़ते हैं, क्या भूमध्य सागर, अगर मान लो कि मैं यहां से लेकर के चलता हूं 8 डिग्री पर, क्या इसके आसपास का टेम्परेचर और क्या यहां पर 90 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर कभी भी समान होगा? कभी भी समान नहीं हो सकता, इसलिए कि यहां पर टेम्परेचर ऑलवेज ज्यादा रहेगा, तो स्वाभाविक है कि यहां पर बर्फ के पिघलने की दर थोड़ी ज्यादा रही होगी, और जहां बर्फ पहले पिघलेगा सभ्यता का विस्तार वहां सबसे पहले हुआ, एक सामान्य सा थ्योरी है। इसलिए मैंने कहा था कि ज्योग्राफी का भी अध्ययन करना हमें आवश्यक हो जाता है जब हम इतिहास विषय को पढ़ रहे होते हैं। तो, तो प्रश्न को जब हम देखते हैं तो यह प्रश्न आपका था, यहां पर कह रहा है कि जो विंध्य का एरिया है यहां से गंगा घाटी की तरफ अगर मानव का प्रसार होता है वह इसलिए होता है, वह शुष्कता की अवधि थी, यानी वहां पर धीरे धीरे मौसम शुष्क हो रहा था, बारिश की मात्रा कम हो रही थी, बर्फ कम बन रहे थे। यह तो सही है तर्क कि जब भी बर्फ पिघलेगा तभी सभ्यता का विस्तार होगा। इसका मतलब है कि यह भी सही है, यह भी सही है और सही व्याख्या भी कर रहा है। तो एसर्शन रीजन का आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। कंफर्म है? ये है आपका सबसे टफेस्ट क्वेश्चन, जहां पर कि आपको सबसे अधिक कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। लेकिन आप घबराएंगे नहीं, मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, हल्का सा एग्जाम्पल दिया ताकि आप समझ पाए कि यह प्रश्न आपसे कितने आसानी से बनने वाला है। बस एक ही काम करिएगा कि इतिहास के क्लास में घबराइएगा मत।
मुझे नजर है, मैं हमेशा इस बात पर इत, आ, का इत्तेफाक रखता हूं एज ए स्टूडेंट भी, और आपकी समस्याओं को लगातार सुनते समझते हुए कि आपकी जो समस्या है उससे मैं अवेयर हूं, मैं सक्षम हूं कि आपके हर प्रश्न का उत्तर दे सकूं और आपके प्रश्न का बेहतर तरीके से समाधान भी निकाल करके दे सकूं, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन, दोनों माध्यम आपके पास उपलब्ध हैं। एक तरह से हाइब्रिड मोड में आप आ जाते हैं। एक क्वेश्चन और देखिए जो थोड़ा सा आसान होगा अपेक्षा करें, आ, हो सकता है कि यह भी थोड़ा भारी ही आपको लगे। क्या कर रहा है, निम्नलिखित मध्यपाषाणिक यानी मेसोलिथिक स्थलों के को देखें और इसको भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूर्व के क्रम में व्यवस्थित करें। अब यह हमारा स्थल है, मान लेते हैं यह स्थल है, इसको कहा जा रहा है कि आप पश्चिम से पूर्व की तरफ लेके चले, पश्चिम से पूर्व की तरफ आपको करना है। यह भी एक भारी क्वेश्चन में से एक माना जाएगा, आसान क्वेश्चन नहीं होगा। यह बात अलग है कि आपने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखा हो, इसका आप आंसर दे देंगे, लेकिन मैं इस विश्वास में नहीं रखता कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को लगाएं और लगा करके उसके आंसर को याद करके लगातार प्रैक्टिस बच्चे करते रहते हैं, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, और धीरे धीरे उनको आंसर याद हो जाता है। आजकल जो किताबें भी मिलती है ना, वह भी थोड़ा सा मुझे लगता है कि बच्चों के एजुकेशन के लिए थोड़ा अच्छा नहीं है। जो गाइड होता है उसमें क्या होता है, ऊपर क्वेश्चन दे दिया, नीचे उसका आंसर दे दिया, उसके नीचे उसकी व्याख्या हो गई। यह प्रक्रिया मुझे बहुत बढ़िया नहीं लगता है, यद्यपि बच्चे में ऐसे बुक्स बड़े लोकप्रिय होते हैं। ऐसा इसलिए मुझे लगता है क्योंकि बच्चे का जब बच्चा जब क्वेश्चन देखेगा उसका कॉन्सेप्ट डेवलप हो नहीं पाता है। जब तक क्वेश्चन वह देखेगा तब तक आंख चुरा करके नीचे आंसर भी वह देख ही चुका होता है। कितना भी ईमानदार बच्चा क्यों नहीं हो, वह नीचे आंसर देख लेगा और जैसे ही वो आंसर देखेगा ना, उसके कॉन्सेप्ट बनने की प्रक्रिया वहीं पर डंप हो जाएगी, वहीं पर रुक जाएगी। फिर आपको वह कॉन्सेप्ट नजर नहीं आएगा, बनेगा ही नहीं कॉन्सेप्ट आपका। तो आप लोग भी अगर प्रैक्टिस करेंगे प्रीवियस ईयर का तो वह पहले मेरे साथ करिएगा, मैं जो आपको कराऊंगा उसके साथ करिएगा, उसके बाद जब कंप्लीट हो जाएगी तैयारी तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का बुक भी उठाएं, उसके साथ फिर आप प्रैक्टिस करें। कुछ प्रैक्टिस सेट मैं अलग से देने भी वाला हूं, तो आपको इसके लिए चिंता करने की जरूरत नहीं। इतिहास विषय में तो बिल्कुल चिंता नहीं होगी क्योंकि मैं यहां पर खड़ा हूं और मैं यह पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि दूसरे सब्जेक्ट में भी आपको कहीं कोई कठिनाई होने वाले नहीं है। यहां हमने देखा क्या, मैं थोड़ा इसे डिलीट कर देता हूं ताकि आप समझ पाए क्वेश्चन को। देखिए यहां कह रहा है कि मेसोपैथिक मेसोलिथिक एज जो है, यानी मध्य पाषाण काल के स्थल भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूर्व की तरफ आपको इंडिकेट करते हुए चलना है। पैसरा आप जानेंगे ही नहीं पैसरा कहां है, क्योंकि किताबों में कहीं पर सामान्य तरीके से लिखा ही नहीं जाता है। मैं इंडिकेट कर देता हूं, यह आपका बिहार का जो मुंगेर का एरिया है वहां पर पैसरा है। फिर आप देखते हैं लेखैया है, फिर आप देखें बीरभानपुर जो पश्चिम बंगाल है, यानी बंगाल आप सीधे कर दीजिए। और फिर यहां पर महादहा है, यूपी का जो आप प्रयागराज कहते हैं वहां पर आपका हो जाएगा। ये आपका मिर्जापुर के आसपास का क्षेत्र होगा।
अब आपके पास जब ये बातें स्पष्ट हो जाएंगी कि कौन सा स्थल कहां है, कुछ बातें थोड़ी सी जो थोड़ा जो धुंधलापन था वह समाप्त हो जाएगा। अभी भी समाप्त नहीं हुआ तो यह समझें मैप में, मैं थोड़ा सा मैप के ऊपर चलता हूं। अगर प्राचीन भारत का मैप है तब तो आप नहीं इसको कवर कर पाएंगे, लेकिन चलिए फिर भी देखते हैं इसी मैप के साथ। यहां देखिए, यह है आपका गंगा का क्षेत्र, प्रयागराज का क्षेत्र है जहां संगम है। ये आपका यमुना नदी, गंगा नदी है, ये यमुना नदी है, ये आपका संगम है, तो ये प्रयागराज का क्षेत्र है। तो एक जो क्षेत्र था आपका महादहा, वह तो इसी के पास है, और इनमें से एक क्षेत्र जो आप देखेंगे वह, जैसे कि मैंने कहा, वह आपका प्रयागराज में लिखा हुआ है। देखिए ये क्या है, प्रयागराज, ये क्या है, बंगाल में है। इसका मतलब है कि यहां अगर प्रयागराज है, यहां अगर ये मैप अगर यहां देखें तो अगर यहां पर प्रयागराज होगा तो बंगाल तो ऑब्वियस है कि यहां ही होगा ना। तो बंगाल वाला भाग, बंगाल का चूंकि एक ही स्थल है तो बंगाल वाला भाग सबसे लास्ट में होना है। तो अब यहां देखिए कि बंगाल वाला भाग है कहां, बीरभानपुर का मतलब तीन है, तो जहां पर भी तीन होगा, चाहे ये चाहे ये, यही हमारा आंसर निकाल करके देगा। कुछ हद तक हमने एलिमिनेशन प्रोसेस में जाकर के, जब हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि कौन से स्थल कहां पर है, तो एलिमिनेशन प्रोसेस में जाकर के इस आंसर को हमने ढूंढने में सफलता प्राप्त की केबीसी में कि भाई ये दोनों तो हमारा सर्टेनली नॉट होगा। मैं आपको प्रक्रिया एक बताऊंगा कि कौन सा सर्टेनली येस है और कौन सा सर्टेनली नॉट है। यह जानकारी लेनी बड़ी जरूरी होगी। जब बच्चा एग्जाम में जाता है, आप भी जाते होंगे, मैं भी जाता था, तो क्या ढूंढते हैं? कोई प्रश्न देखने के बाद आप देखते हैं कि कौन सा उत्तर सही है। बहुत अच्छी बात है, लगभग सभी यही करते हैं। लेकिन जब आप अच्छी तरह से अध्ययन करते हैं तो आपको धीरे धीरे यह पता चलने लग जाता है कि कौन सा सही नहीं है, कौन सा निश्चित रूप से सही नहीं है। यह जब प्रक्रिया आप विकसित कर लेते हैं, इसमें अंडरस्टैंडिंग आपकी हो जाती है, तो आपके आंसर गलत होने की गुंजाइश ना के बराबर होगी। देखिए, जैसे कि हमने कहा, हमने आंसर नहीं ढूंढा, लेकिन यह जरूर कहा कि आंसर ये तो नहीं होगा, ये तो नहीं होगा, यानी ए और बी का कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि हमने देख लिया कि बंगाल का एरिया ही सबसे लास्ट यानी सबसे पूर्वी एरिया है, और बीच के एरिया को हमने डिवाइड कर दिया। पहले सबसे ऊपर प्रयागराज हो गया, फिर उसके नीचे आप उतरेंगे तो मिर्जापुर होगा, जब आप पूरब की तरफ बढ़ेंगे तो प्रयागराज से लगभग थोड़ी दूर, लगभग 200 किलोमीटर के बाद देखेंगे आप मिर्जापुर है। तो इस तरह से आप लेकर के आगे बढ़ेंगे तो आपका आंसर यहां निकल करके आ जाएगा। ये कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन में से एक था। नेक्स्ट देखिए, यह क्वेश्चन आपका क्या है?
यह क्वेश्चन का एक प्रकार है। ऐसे क्वेश्चन जनरली यूपीएससी वगैरह में पूछे जाते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन को मैं बहुत भारी नहीं मानूंगा क्योंकि जी इसके ऑप्शन है ना वो थोड़े से सरल है, वो ऑप्शन बहुत अधिक भारी नहीं है। और इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं सबके ऑप्शन कमोबेश पकड़ में आने लायक हैं, इसलिए आपको यह क्वेश्चन बहुत पेन नहीं देगा, जबकि यह क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा सा दिख रहा है, लग रहा है कि पूरे पेज का क्वेश्चन है, लेकिन आपको यहां पर बहुत पेन ये देने वाला नहीं है। कैसे? सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए, बिल्कुल जानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता जानी ही जाती है अपने नगर नियोजन के लिए, टिक लगा दीजिए। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के लिए बिल्कुल जानी जाती है। ये दोनों स्थल बहुत ही प्रसिद्ध है, माना जाता है कि एक नगर स्थल था, राजधानी स्थल था। चलिए इसको भी ओके करते हैं। अपने कृषि संबंधित कार्य के लिए जाना जाता था, बिल्कुल जाना जाता था। अगर आपको मैं पूछ दूं, और अभी मैं चैट भी देखूंगा, ध्यान रखिएगा, चैट भी एक देखूंगा, अभी मैं आपको मौका देता हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तभी आप चैट कर पाएंगे। फटाफट चैट कर दीजिएगा कि कौन सी फसल पहली बार हड़प्पा सभ्यता में ही बोए जाने के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। एक फसल ऐसा है, चाहे वो नकदी फसल हो चाहे वो खाद्यान्न फसल हो, मैंने थोड़ा हिंट भी कर दिया आपको कि कोई एक ऐसा फसल है जिसके की उपजाने के प्रथम साक्ष्य कहां मिलते हैं, हड़प्पा सभ्यता में मिलते हैं। अगर यह प्रश्न भी हमारे माने माथे में आ जाए, दिमाग में आ जाए, तब भी यह तो मान लेंगे कि अपने कृषि संबंधित कार्य के लिए जरूर जाना जाता होगा। और यहां के उद्योग भी बड़े विकसित थे क्योंकि यह एक नगरीय सभ्यता थी। नहीं, जवाब नहीं आ रहा है, चलिए कोई बात नहीं। मैं कपास की चर्चा कर रहा था, जो कॉटन होता है उसकी मैं चर्चा कर रहा था। जब भी नगर होगा तो उद्योग होगा। मैं आपको 600 बीसी के आसपास ये टर्म आपको बताऊंगा कि नगर है का मतलब उद्योग है, इसका मतलब यहां पर उपरोक्त में से सभी आंसर अपने आप निकल जाएगा। इसलिए मैंने कहा था यह बहुत बढ़िया, हाँ बिल्कुल कपास आपने कहा, आ, जो मैं नाम नहीं, अजीत जी हैं शायद, उन्होंने कपास कहा है। I think बहुत सारे बच्चों ने आ, समान आंसर दिया है। देखते हैं कितने जागरूक बच्चे हैं। आज शिक्षक दिवस के दिन ऐसे उत्तर को देकर के आपने एक तरह से हम मुझे रिवार्ड ही दिया है कि मैंने रेंडमली पूछा, अभी कुछ पढ़ाया ही नहीं है, सिर्फ बातें गोल गोल हो रही है, ध्यान रखिएगा। लेकिन सब बातें आपके काम की है, क्योंकि आप कॉम्प्लिकेशन को समझेंगे तभी जाकर के पढ़ने में मजा आएगा। तभी आप जब भारीपन को समझेंगे तभी आपको लगेगा कि अच्छा मुझे थोड़ा सीरियस होने की जरूरत है, तभी तो क्वालिफाई करेंगे। सीटें लिमिटेड होती हैं, सब बच्चे तो क्वालिफाई करेंगे नहीं, यह तो आपको एहसास होना ही चाहिए। देखिए क्वेश्चन का मानक मैं दिखा रहा हूं क्या है। एक क्वेश्चन यह भी आता है जिसमें आपको मैचिंग टाइप के क्वेश्चन होते हैं। यह भी क्वेश्चन टफ नहीं होता है, लेकिन यद्यपि इसकी भाषा को अगर देखा जाए तो थोड़ा यह मुश्किल हो सकता है। कैसे? देखिए सूची और सूची टू को मिलाना है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यानी चारों वेदों की चर्चा की गई है और इसके जो विषय हैं वह मुझे बताया गया है कि इनके से इनमें से क्या विषय है।
अब एज ए स्टूडेंट मुझे पता ही नहीं चलेगा कि भाई विषय कैसे याद रखेंगे। अगर यह पूछ देता कि ऋग्वेद का पाठकर्ता कौन है तो शायद याद भी रह जाता। यह पूछ देता कि आयुर्वेद का पाठकर्ता कौन है तो ज्यादा बेहतर तरीके से याद रह जाता। अब ये विषय पूछ रहा है, ऐसा विषय तो कहीं मैंने किताब में लिखा हुआ पढ़ा ही नहीं है, कोई पढ़ा नहीं है, कोई पढ़ाई ही नहीं की है ऐसे विषय की। यहां पर हमने फिर क्या करना है, अपने जो पढ़े हुए ज्ञान है, जो जिसको आपने प्राप्त कर लिया है, उसके हिसाब से एलिमिनेशन प्रोसेस में जाना है। जो अननोन लगे उसमें कुछ बातें सर्टेनली येस वाली और कुछ बातें सर्टेनली नॉट वाली होती ही होती है। जैसे मैं अगर स्टूडेंट हूं, मुझे पता है कि सामवेद क्या है, गायन योग्य वेद है, यानी संगीतमय यहां पर वेद इसको कहा जा सकता है क्योंकि इसको हम गा सकते हैं। सामवेद यानी संगीत की जो उत्पत्ति हुई है ना, वह सामवेद से ही हुई है, मैं बताऊंगा आगे। इसका मतलब है सी का वन तो जरूर होगा कहीं, और संजोग कहिए, ईश्वर की कृपा कहिए, परीक्षा हॉल में आपके ऐसे ही फीलिंग्स आने वाले हैं कि केवल एक मात्र जानकारी से कि सामवेद संगीतमय स्रोत है, यहां पर ए हमारा निकल जाता है और आंसर सी, यहां डी लास्ट में डी होगा, यहां आंसर हमारा सी निकल करके आ जाएगा। आप सभी बच्चों ने ऑलमोस्ट सही जवाब ही दिया है। यहां मैं जवाब देने की अपेक्षा नहीं कर रहा था, केवल मैं चाह रहा था कि आप कॉम्प्लिकेशन को देखें। इसका मतलब है कि मैचिंग वाला क्वेश्चन आपको बहुत पेन नहीं करेगा। मैं तो लॉट ऑफ प्रैक्टिस आपको कराऊंगा ही। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हर चैप्टर का जितना भी आया हुआ है वह सब मैं क्लास में करवा दूंगा, और जितने भी नए क्वेश्चन बन सकते हैं उसको भी मैं कर दूंगा। लेकिन यहां मैं एक चालाकी और कर देता हूं कभी-कभी, मेरी इस चालाकी को आप समझ लीजिए आज ही, क्योंकि दोबारा शायद इस पर बात नहीं हो। देखिए, क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर के होते हैं, मैं मान के चलता हूं कि आपके पास प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बुक होते हैं, उससे आप देख लेते हैं। तो मैं भी थोड़ा होशियारी कर देता हूं इसमें, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को ही मैं मॉडिफाइड कर देता हूं। आप मेरे ऊपर भरोसा मत रखना भाई इस मामले में कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आ रहा है तो वैसा ही क्वेश्चन होगा जैसा कि एग्जाम में पूछा गया है। मुझे प्रैक्टिस आपसे करवानी है, मुझे आपको सबसे टफ सिचुएशन के लिए तैयार करना है। मुझे आपको यहां पर मैं क्या करूंगा, इस क्वेश्चन को मैं मॉडिफाइड कर दूंगा, यानी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन तो होगा ही होगा, मॉडिफाइड प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी आपके सामने रहेगा, और नए क्वेश्चन तो मैं बना के दूंगा ही दूंगा। तो सचेत हो जाना चाहिए, मुझसे सचेत तो होना पड़ेगा ना आपको, ठीक है बच्चे। ये क्वेश्चन का एक प्रकार हो गया। फिर आप देखें, एक क्वेश्चन यह भी है जो कि ए बी सी डी में आंसर आएगा, और लेकिन यह स्टेटमेंट वाइज है, यानी इसमें फैक्चुअल इंफॉर्मेशन नहीं है, यह केवल विचार के आधार पर, थॉट्स के आधार पर ऐसे क्वेश्चन बनाए गए। कैसे? निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और चैत्य तथा विहार में आप थोड़ा सा डर जाते, मुझे लगता कि शायद लगता कि आपको कि मैं बहुत ही अपर लेवल में जा रहा हूं। नहीं तो जब क्वेश्चन मैं निकाल रहा था, इस क्वेश्चन को देख करके मुझे एक एहसास हुआ, मुझे लगा कि मैं आपको दिखाऊं कि क्वेश्चन का लेवल क्या है। जब आप देखेंगे यूपीएससी में यह क्वेश्चन पूछा गया है, कमोबेश ऐसा क्वेश्चन आपको यूपीएससी में पूछा गया है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपसे डर गया। डरने का मतलब यह है कि मैंने सोचा कि कहीं आप ये ना समझने लगे कि वास्तव में बहुत ज्यादा टफ है। अरे यूपीएससी पूछा तो इससे क्या मतलब है भाई, आपने पूरा पढ़ लिया तो यूपीएससी पूछे यूपीएससी का बाप पूछे, क्या फर्क पड़ता है। लेकिन यह क्वेश्चन इसी लेवल का क्वेश्चन यूपीएससी में भी पूछा जा चुका है। क्या पूछा कि चैत्य और विहार में क्या अंतर है। विहार, बिहार नहीं, जो बिहार राज्य है वह नहीं, विहार में क्या अंतर है। विहार पूजा स्थल होता है जबकि चैत्य भिक्षु का निवास स्थल है। चैत्य पूजा स्थल है जबकि विहार निवास स्थान है। दोनों में विशेषतः कोई अंतर नहीं है और विहार और चैत्य दोनों ही निवास के रूप में प्रयोग हो सकते हैं। क्या आंसर दे रहे हैं भैया? बी और सी आ रहा है। मैं यहां पर आंसर पर कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मैं अभी अपेक्षा नहीं रखता कि आप आंसर इसका दें, क्योंकि यहां पर मैंने आपको समझाने के लिए, जब मैं आपको मान लो कि ऐसे क्वेश्चन को समझा रहा हूं, यहां पर मैं आपके लिए यह फिगर भी लेकर के आऊंगा। देखिए दो फिगर है, एक फिगर आपका यह इस साइड का दिखाई देता है और दूसरा फिगर यह दिखाई देता है। दोनों फिगर एक चैत्य का है, एक विहार का है। विहार का मतलब ही होता है जो आवास स्थल है वह, यानी विहार में बौद्ध भिक्षु निवास करते होंगे। और चैत्य जिसका कि शाब्दिक अर्थ चिता से निकला हुआ है, चिता यानी एक ऐसा, यहां देखिएगा छोटा सा एक स्तूप बना हुआ है सिरे के अंतिम सिरे पर, मतलब चैत्य के अंतिम सिरे पर एक स्तूप बना हुआ है। स्तूप किस पर बना जाता है? स्तूप किस पर बनाया जाता है? मैं पढ़ाऊंगा आपको। स्तूप बनाया जाता है, एक स्तूप का मतलब एक समाधि होता है जिसमें कि बुद्ध या उनके महत्वपूर्ण शिष्यों के अवशेष रखे जाते हैं। यहां स्तूप बना हुआ है, यह चिता के स्तूप, चिता के अवशेषों को लेकर के बनाया गया है। यह हमारा एक तरह से श्रद्धा का केंद्र हो जाता है, उपासना स्थल हो जाता है। अब आइए, आपने सही कहा कि चैत्य क्या है, पूजा स्थल है, जबकि विहार निवास स्थान है। आसानी से जवाब दे देंगे, लेकिन यह फैक्चुअल इंफॉर्मेशन से नहीं बनेगा, यह एक स्टेटमेंट वाला प्रश्न आएगा। एक देखेंगे, ये भी आपका, ये सबसे, यह भी एक टफेस्ट क्वेश्चन होगा जिसमें कहा गया तीर्थंकरों पर विचार कीजिए और सही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसका मतलब होगा कि ऐसे प्रश्न को सॉल्व करने के लिए आपको 24 तीर्थंकर को याद करना पड़ेगा। यहां पर मैं बहुत ही इस क्वेश्चन को देख करके थोड़ा सा आपके लिए डिसअपॉइंटेड हो रहा हूं। यहां पर आपको याद करने के सिवाय कोई चारा नहीं। इक्का दुक्का क्वेश्चन ऐसे आएंगे ही आएंगे जो आपको परेशान कर सकते हैं, लेकिन उससे आपका सिलेक्शन प्रभावित नहीं होगा। अगर ऑलमोस्ट क्वेश्चन आप बना देते हैं तो आपका कोई सिलेक्शन प्रभावित नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। और क्वेश्चन देखिए, यह तो व्याख्या मैंने कर दी थी, क्योंकि ये पीडीएफ में चाहूंगा कि आपके पास चला जाए। देखिए।
राजा नंद का उल्लेख करने वाला अभिलेखीय प्रमाण कौन सा है? यह भी क्वेश्चन पूछा गया है। मैंने इसको भी एक मानक क्वेश्चन के रूप में लिया हुआ है। मानक क्वेश्चन इसलिए कि या तो इसको आप रट लीजिए, कहानी खत्म, लेकिन रट नहीं पाएंगे इसलिए कहीं कहीं सीधा मिलता ही नहीं है। ये, ये इंफॉर्मेशन आपको भले किसी गाइड में लिख दिया जाए, लेकिन यह इंफॉर्मेशन आपको सीधे नहीं मिलने वाला है। इसमें आपको विशेष तौर पर सोच करके, जो मैंने कहा था कि आपको थिंकिंग क्रिएचर बनना है, उसके बाद ही इस प्रश्न का आप उत्तर दे पाएंगे। अब देखिए, राजा नंद का उल्लेख कौन कौन कर सकता है? अगर सोचें तो खारवेल भी कर सकता है, क्योंकि राजा के नंद के बाद वाला है, जो पहले का होगा वह नहीं करेगा। रुमनदेई अभिलेख, चूंकि यह अशोक का है तो यह भी कर सकता है। रुद्रदामन जो सख्त शासक है वह भी कर सकता है। और धनदेव का अयोध्या अभिलेख जो चंद पुष्यमित्र शुंग के समय बनाया गया था वह भी कर सकता है। इसका मतलब है कि यह क्वेश्चन थोड़ा सा टफ ही माना जाएगा। ऑप्शन एक भी ऐसा नहीं है जो संकेत दे सके। यहां पर मैं जब आपको पढ़ा रहा हूं मौर्योत्तर काल, वहां पर खारवेल की चर्चा करूंगा तो खारवेल ने अपने हाथी गुम्फा अभिलेख में राजा नंद की चर्चा दो संदर्भ में की है। पहला तो उसने कलिंग में एक नहर भी बनवाया था। दूसरा इस संदर्भ में प्रयोग किया था कि कलिंग से उसने जिनेंद्र की मूर्ति को मूर्ति को हड़प लिया था। अभी आप देखेंगे कि मूर्ति को लाया जाता है विदेश से। मोदी जी विदेश जाते हैं ना, विदेश जाते हैं तो क्या करते हैं? कभी योगिनी की मूर्ति अमेरिका से ले आते हैं, कभी कुछ ले आते हैं, कभी कुछ ले आते हैं। तो यह प्रक्रिया पहले भी चलती रही थी, क्योंकि ये सांस्कृतिक पहचान से जुड़ी हुई बातें हैं। अभी मोदी जी आते हैं अमेरिका से, चार मूर्ति उठा के लाते हैं जो भारत से चुरा करके ले गया था। आपका डायमंड चुरा लिया गया है, मतलब रखा रख लिया गया है, ब्रिटेन की महारानी के ताज में लगा दिया है, वह भी लाने का प्रयास चल रहा है। लेकिन चूंकि सांस्कृतिक पहचान से जुड़ी हुई बातें हैं तो राजा खारवेल भी ऐसा पहला पहले कर चुका है और उन्होंने हाथी गुम्फा अभिलेख में यह सूचना दी है कि राजा महापद्मनंद ने जो जिन की मूर्ति उठा करके लाई थी कलिंग से पाटलिपुत्र को, उसको हमने पाटलिपुत्र पर हमला करके फिर से वापस ले लिया है। यहां पर राजा नंद का उल्लेख मिलता है। कौन सा हो जाएगा? ये आंसर हो जाएगा। लेकिन जब तक यह व्याख्या करके नहीं जाए, क्या तब तक ये बातें याद रहेंगी? मुझे लगता तो नहीं है कि याद रहेंगी, लेकिन मैं सारा ये चीज देखूंगा। अब देखिए, पश्चिमोत्तर भारत में सिकंदर की सफलता के निम्न कारणों में से क्या सत्य है? यह भी क्वेश्चन का एक टाइप है। क्वेश्चन ऐसे भी आ रहे हैं जिसमें कि वन टू थ्री फोर स्टेटमेंट है और उसके आधार पर एबीसीडी का आंसर आपको चूज करना है। यह भी क्वेश्चन का एक टाइप है। जितने टाइप्स हो सकते हैं वो सभी क्वेश्चन के टाइप मैंने यहां पर आपके लिए लाए हुए हैं। आशा करता हूं कि क्वेश्चन को आपने देख करके समझ लिया होगा कि इतिहास को कहां तक ले जा करके हमें पढ़ाने की आवश्यकता होगी।
सामान्य तरीके से पढ़ना ठीक रहेगा या हमें एक विशेष तरीके से थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लेते हुए, थोड़ा सा फैक्ट्स में उसमें डालते हुए फिर लेकर के चलें तो सभी क्वेश्चन का सॉल्व होगा। जो भी बच्चे नामांकन कराएंगे आज शिक्षक दिवस के दिन, जरूर वादा कीजिए कि आप उस इंस्ट्रक्शन को जरूर फॉलो करेंगे जो आपके फैकल्टी के द्वारा दिया जाता है। अंकित सर ने यहां जिम्मेवारी केवल आरओ की नहीं दी है, मैं एक गोपनीय बात बोल देता हूं। उनकी दिली इच्छा है कि यहां से जो बच्चा शुरू करेगा या इस कोर्स को जो बच्चा पिक करेगा, पिक करने का मतलब है कि जो समझना शुरू करेगा, परचेज करने की मैं बात नहीं कर रहा, वो तो आपके बस में है। जो पिक करने का मतलब है जो इस कोर्स के साथ जुड़ेगा, इसके सब्जेक्ट को समझता हुआ चलेगा, यहां से उसको दोबारा एनसीईआरटी जैसे चीजों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वह यहां से पिक करेगा और यूपीएससी तक के रास्ते को तेजी से तय करेगा। आपका, आपकी उम्र है अभी, आप जा सकते हैं। हालांकि आरओ में कुछ वैसे भी बच्चे बैठते हैं जिनकी यूपीएससी या यूपीपीसीएस की आयु समाप्त हो चुकी हो, लेकिन जिन बच्चों के पास अवसर है वह बच्चा यहां से अगर नहीं पिक किया फिर उसके लिए मुश्किल होगा। कोई भी कोर्स इससे बड़ा नहीं होगा आपकी समझ के बढ़ाने के दृष्टिकोण से, यह ध्यान रखिएगा। मैं यह वादा करता हूं, क्योंकि मैंने लगातार ऐसे अनुभव पर अपने अनुभव को यूज किया हुआ है, यहां पर भी मैं आपको वादा करता हूं, इतिहास आप समाप्त होने दीजिए। प्रत्येक दिन डेढ़ घंटे की क्लास है, लगभग 10 से 12 क्लास तक जाते जाते आप समझने लगेंगे इतिहास में ऐसा कुछ है नहीं जिसको कि समझा नहीं जा सकता या याद नहीं रखा जा सकता। ठीक है बच्चे, ठीक है बच्चे, यहां पर हमने क्या देखा, ये कॉम्प्लिकेशंस हमने देखे और यह समझने की कोशिश की कि वर्चुअली कैसे हमें इतिहास विषय को पढ़ना होगा। क्या ठीक है, कंफर्टेबल हैं मौर्य जी? समझ पाए अमित जी? आप समझिए, यहां कंफ्यूज मत करिएगा, परेशान मत होइए, उकताइए मत, पढ़ा ही रहे भाई। थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि जिस एग्जाम में आप जाते हैं वह कैसा एग्जाम होता है और किस रूप में आपको अपनी तैयारी करने की कोशिश करनी चाहिए। चलिए, ये तो होता है आपका इंट्रोडक्शन का पार्ट। आज हम लोग अब एंट्री करते हैं आपके पहले चैप्टर में। जब इतिहास विषय को आप पढ़ेंगे, या मैं अनुरोध करूंगा, अंकित सर ही अनुरोध करेंगे सभी फैकल्टी से कि जब वो आपके क्लास में आते हैं वह क्या करें आपके लिए कि एक टॉपिक और सब टॉपिक जरूर सबमिट करें। टॉपिक और सब टॉपिक का मतलब क्या होता है इसको समझें। टॉपिक और सब टॉपिक लिखने का मतलब होता है कि हमें क्या पढ़ना है और इसके अंदर क्या हमें समझने की और पढ़ने की जरूरत है। जब ये बातें आपके सामने स्पष्ट होंगी, इसका मतलब होगा कि आप समझ पाएंगे, समझ पाएंगे कि क्या-क्या पढ़ना है, पाएंगे कि क्या-क्या पढ़ना है।
क्या क्या पढ़ना है। दूसरा, यह समझ पाएंगे कि क्या क्या छूट रहा है, क्या क्या छूट रहा है रहा है। मान लो कि आपको मैंने टॉपिक भी दे दिया और सब टॉपिक भी दे दिया, तो आपके पास तो यह स्पष्ट हो गया कि ये पूरे आ, कोर्स में हमें क्या कराया जाएगा। और जब मैं आपको टॉपिक और सब टॉपिक लिख करके दे दूंगा तो आप तो बाद में टिक लगा के रखेंगे और यह कह देंगे कि सर यह तो आपने पढ़ाया ही नहीं, लिख करके दिया था लेकिन आपने पढ़ाया नहीं। यह भी तो एक आपके हाथ में मैं अपना हथियार दे रहा हूं ताकि उसके आधार पर आप फैकल्टी से अपेक्षा रख सकें, कोचिंग से अपेक्षा रख सकें कि आपको क्या पढ़ाया जा रहा है और क्या इसमें छूट जा रहा है। ये कंफर्मेशन तो आपको मिल जाएगा ना। जरूरी यह है कि आपको अनिवार्यतः पता होना चाहिए कि क्या आपको पढ़ाया जा रहा है। जैसे यह इतिहास का का, का है, मान लो यह हिस्ट्री है, तो हिस्ट्री अगर यह है तो यह हिस्ट्री आपका एंशिएंट में जाएगा, मेडिवल में जाएगा और यह हिस्ट्री आपका मॉडर्न में जाएगा। तीन भागों में विभाजित है। वर्ल्ड हिस्ट्री यहां पर नहीं है, वर्ल्ड हिस्ट्री आपके एग्जाम से बाहर है, क्योंकि मुख्य परीक्षा का भी पार्ट जो है वह इसी तीनों से बना हुआ है। हाँ, अगर अलग से करना चाहें तो आप एक कल्चर का पार्ट भी रख सकते हैं, जिसको हम कहते हैं सामान्य तौर पर भारतीय विरासत एवं संस्कृति, विरासत एवं संस्कृति कह सकते हैं। यानी कल्चर वाले भाग को अगर अलग से हम पढ़ लेते हैं तो यहां पर जो पॉलिटिकल एक्सपेंशन वाला भाग होगा वहां पर बहुत ज्यादा परेशानी आपको नहीं होगी। यहां पर इतिहास विषय में आपको एंशिएंट भी पढ़ना है, मेडिवल भी पढ़ना है, मॉडर्न भी पढ़ना है और कल्चर भी पढ़ना है। जहां तक मैंने प्रश्न देखा है पिछले जो जितने भी सात आठ साल के एग्जाम हुए हैं उस दौरान जो मैंने प्रश्न देखा है तो यह देखा है कि मॉडर्न से ऑलवेज थोड़े से प्रश्न ज्यादा होते हैं, लेकिन एंशिएंट और उसके कल्चर से कम प्रश्न नहीं होते। एंशिएंट और कल्चर का जो पार्ट है, एंशिएंट कल्चर का जो पार्ट है, वह असल में जो यूपी स्पेशल वाला भाग होता है वहां से भी जाके जुड़ जाता है। ध्यान रखेंगे, वहां से भी जाकर के यह पार्ट जुड़ जाएगा। इसलिए आपको यहां पर एंशिएंट संपूर्णता में, मेडिवल संपूर्णता में कल्चर के साथ और मॉडर्न को भी पढ़ना होगा। और इसमें मैं क्रमबद्धता को ही फॉलो करूंगा। क्रमबद्धता को फॉलो करने का मतलब है कि भले क्वेश्चन कहीं से कहीं आए, लेकिन मैं यहां पर एंशिएंट से, मेडिवल से, मॉडर्न से और कल्चर के साथ लेकर के इसको शिफ्ट करूंगा। यह क्लास की आपकी योजना रहेगी। जैसे आज की क्लास अगर शुरू होती है तो शुरू होती है वह आपकी एंशिएंट से, यानी क्लास की जो शुरुआत होगी वह किससे होगी? एंशिएंट से होंगी, यानी प्राचीन भारत से होंगी, एंशिएंट इंडिया से होगी, यानी आपकी क्लास प्राचीन भारत से होगी, प्राचीन भारत। अब इसका टॉपिक और सब टॉपिक क्या हो सकता है? प्राचीन भारत का टॉपिक और सब टॉपिक क्या हो सकता है? आसान है, इसको लिख सकते हैं। शुरुआत में देखेंगे इतिहास का अध्ययन क्यों आवश्यक है।
इतिहास का अध्ययन आवश्यक क्यों, आवश्यक क्यों? यहां पर कुछ तथ्य छुपे हुए हैं, तो यहां पर हमें देखने की आवश्यकता पड़ेगी। इतिहास का अध्ययन यानी हिस्ट्री का अध्ययन करते हैं, स्टडी ऑफ हिस्ट्री क्यों इसेंशियल है, क्यों आवश्यक है आपके लिए। यह मत समझिएगा कि यह एक अलग टॉपिक होगा, क्योंकि यहां पर भी बहुत सारे फैक्ट्स और कॉन्सेप्ट ऐसे आएंगे जो आपको समझने की जरूरत होगी। समझ विकसित होगी तभी फैक्ट्स याद रखेगा, रहेगा। मेरे साथ तो ऐसा ही लगता है। दूसरा है कि यहां पर स्रोत यानी सोर्स ऑफ ऑफ हिस्ट्री यहां पर हो जाएगा, सोर्स ऑफ हिस्ट्री हो जाएगा। स्रोत क्या है हमारा, स्रोत क्या होता है, स्रोत क्या होता है नहीं समझ पा रहे। हाँ नहीं, आप आपस में बातचीत मत करिए, आपस में बातचीत करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि मैं जो बता रहा हूं उसमें सभी बच्चे की अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी अलग अलग होगी। लेकिन एक बात का यकीन करिएगा, जो बताया जा रहा है वह आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। इससे बढ़िया मुश्किल होगा आपके लिए कैच करना। इसलिए जो बच्चे धैर्य से क्लास में आए हुए हैं अपना, मुझे लगता है कि कुछ आ? हाँ देखिए चैनल आपका नाइन मिलियन का हो गया। ये अभी आपके आ, जो आ, माइक पर शोर आ रहा होगा उसी का है। आपका यह चैनल नाइन मिलियन का हो गया अभी इसी समय। शिक्षक दिवस के दिन आपने यह शुभकामना दी है अपने चैनल को। चलिए इसके लिए आपका बहुत बहुत मैं शुक्रिया अदा करता हूं। ठीक है बच्चे, बस एक मिनट के लिए होल्ड करेंगे ताकि मैं इसको कंटिन्यू कर सकूं। नाइन मिलियन का सेलिब्रेशन है तो अभी आपके सभी चैनल पर यह दिखने भी लग जाएगा। आप लोग भी खुश हो जाएं क्योंकि यह जो भी हुआ है वह आपके सहयोग से ही हुआ है। आप ही तो करते हैं, जो मिलियंस वगैरह होता है वो किसका गेम है, आपका ही गेम है ना। इसके मुख्य प्लेयर आप ही आ जाएंगे। चलिए मैं आता हूं यहां पर। जो सोर्स ऑफ हिस्ट्री है वह हमें पढ़ने की जरूरत होगी और यहां पर हमें पढ़ने की जरूरत होगी साहित्यिक स्रोत, और दूसरा जो होगा वह हो जाएगा आपका पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत, चाहे वह साहित्यिक स्रोत के रूप में रहे चाहे पुरातात्विक स्रोत के रूप में। अभी बातें ये समझ में नहीं आएगी कि साहित्य के अंदर क्या होता है। जैसे ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया टॉपिक, और ये जो दोनों आप देखते हैं ये हमारा हो जाएगा सब टॉपिक हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, सब टॉपिक हो जाएगा। यह हो जाएगा टॉपिक और ये हमारा क्या हो जाएगा, सब टॉपिक होगा। इसीलिए मैंने शुरुआत में ही कहा था कि टॉपिक और सब टॉपिक क्या होता है उसे आप समझिए, टॉपिक और सब टॉपिक क्या होता है उसे आप समझिए। ठीक है, इतिहास के अध्ययन को हम आवश्यक क्यों मानते हैं ये थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे क्लास में, और उसके बाद देखेंगे कि सोर्स ऑफ हिस्ट्री क्या है। सोर्स ऑफ हिस्ट्री का सब टॉपिक आपका साहित्यिक और पुरातात्विक स्रोत हो जाएगा। यहां पर देखेंगे लॉट ऑफ क्वेश्चन होगा, लॉट ऑफ क्वेश्चंस यहां पर यहां पर आपको मिलेंगे, बहुत बड़ी संख्या में मिलेंगे। मुझे लगता है कि लगभग तीन क्लास तो इसी में आपका लग जाएगा जब मैं आगे बढ़ाऊंगा तो, क्योंकि यहां पर बहुत बड़ी मात्रा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहीं पर मैं इसको क्लियर कर दूंगा। सोर्स ऑफ हिस्ट्री हो गया। फिर चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए कि यहां पर आपका आ जाएगा पूरा पाषाण काल, या सीधे सीधे पूरा पाषाण काल नहीं कहे बल्कि यहां पर कह दे कि इसको आप पाषाण काल के रूप में कह दें। पाषाण काल, पाषाण काल का मतलब होता है यहां पर स्टोन एज, स्टोन एज कह सकते हैं। स्टोन एज, पाषाण का मतलब क्या होता है? पत्थर होता है, पत्थर वाला काल। पत्थर का काल मतलब क्या हो गया कि खाली पत्थर पाए जाते थे? नहीं, वहां जो उपकरण होते थे वह पत्थरों के बने होते थे, इसीलिए इसको स्टोन एज कहते हैं। कैसा पत्थर होता था जरा यह भी मैंने आपके लिए रखा हुआ है, क्योंकि मैंने आज सारे हथियार आपके लिए लिए हुए हैं। ये देखिए, यह जो है ना, ये पाषाण है, पत्थर है, क्वार्ट्जाइट के बने हुए हैं, कुछ पत्थर ग्रेनाइट के बने हुए हैं। जब जिस कालखंड में मानव ऐसे ही उपकरणों का प्रयोग करता था उसे हम पाषाण काल कहते हैं। और भी देखें, और भी देखें, जैसे पत्थरों के कई प्रकार हो सकते हैं। यह पत्थर आपने जरूर देखा होगा नदियों के किनारे, जब नदी कभी घूमने जाते होंगे तो नदियों के किनारे ऐसे पत्थर मिलेंगे जिसको यहां पर पेबुल पत्थर कहा जाता था, पेबुल उपकरण कहा जाता है। फिर आप देखिए, यह भी आपके लिए है, कुछ छोटे जो पहले थे उससे थोड़े से ज्यादा शार्प आपको एज मिलेगा, लेकिन यहां पर आपको ऐसे पत्थर के उपकरण भी मिलेंगे। और फिर यहां पर आपको ये और उससे भी छोटे पत्थर के उपकरण यहां पर मिलेंगे। सबका मतलब क्या है वह तो मैं बाद में बताऊंगा, सबका मतलब वह बाद में बताऊंगा, लेकिन आप पहले यहां पर आइए टॉपिक और सब टॉपिक पर और देखिए कि यह टॉपिक कैसे चलता है। पाषाण हो गया, पाषाण एज का मतलब होगा स्टोन एज, लेकिन यहां पर पूरा पाषाण काल भी हो जाएगा। पूरा पाषाण काल, इसको हम कहते हैं पैलियोलिथिक एज, पैलियोलिथिक एज कहते हैं, यानी पूरा पाषाण काल। और दूसरा जो हो जाएगा वह हो जाएगा मध्य पाषाण काल। ध्यान रखिएगा, ये टॉपिक और सब टॉपिक का पार्ट है, इसको हम कहते हैं मेसोलिथिक काल कहते हैं, मेसोलिथिक एज कहते हैं। आपको याद होगा कि शुरुआत में ही मैंने जो प्रश्न आपको बताया था, एक प्रश्न मैंने आपको यहां पर दिखाया था जो प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, और वह जो पूछा गया था मैं एक बार बता देता हूं आपको। देखिए, यह प्रश्न में, इस प्रश्न में क्या लिखा हुआ है, यहां पर भी आपको मेसोलिथिक एज ही लिखा हुआ है, इसी की मैं चर्चा कर रहा हूं ना अभी। यह भी पढ़ाना आवश्यक हो गया क्योंकि यह आपके सिस्टम का पार्ट है, यानी आपके सिलेबस का यह पार्ट हो जाएगा। यहां पर हमें जब पुरापाषाण काल कहते हैं तो पुरापाषाण काल के साथ मध्य पाषाण काल को भी पढ़ना होगा, और तीसरा जो पढ़ना होगा वह पढ़ना होगा नवपाषाण काल, यानी नियोलिथिक एज।
लिथिक एज यहां पर हमें पढ़ना होगा, नियोलिथिक एज। ध्यान रखिएगा यहां पर कहीं पर भी ये सभी उपकरण क्या है, पाषाण उपकरणों का ही प्रयोग होता है, पाषाण उपकरणों का ही उपकरणों का ही प्रयोग होगा, का ही प्रयोग यहां पर होगा। केवल पाषाण उपकरणों का प्रयोग होगा। पाषाण के उपकरणों के प्रयोग में थोड़ी सी भिन्नता हो जाएगी। कोई कहेगा पूरा पाषाण काल है, कोई कहेगा मध्य पाषाण काल है, कोई कहेगा नियोलिथिक एज है यानी नव पाषाण काल है, लेकिन है सब में पाषाण उपकरण ही। यहां पर धातु के उपकरणों का प्रयोग नहीं होता है, इसलिए स्टोन एज हमारा क्या हो जाएगा, टॉपिक हो जाएगा। और यहां पर ये तीनों क्या हो जाएंगे, ये हमारे सब टॉपिक हो जाएंगे। ये हमारे क्या हो जाएंगे, सब टॉपिक हो जाएंगे। स्टोन एज हमारा क्या हो जाएगा, टॉपिक हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, सब टॉपिक हो जाएगा। मैंने क्या आपको बताया था, क्या पढ़ना है, क्या आपको शिक्षक से लेना है, क्या फैकल्टी से लेना है, टॉपिक और सब टॉपिक लेना है, ताकि आप समझ पाए कि वास्तव में मुझे क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। अंडरस्टैंड? यहां तक बातें क्लियर है? मैंने एक टॉपिक को अभी बताया, ध्यान रखिएगा। ऐसी तरह से जितने भी टॉपिक होंगे सबको मैं ब्रीफ करता हुआ चलूंगा। जैसे हमने देखा पाषाण काल तक हमने केवल पाषाण उपकरणों को देखा। अब जरा एक नया काल आ जाता है जिसमें हमने देखा कि एक नया ताम्र पाषाण काल इसको कहा जाने लग जाता है। ताम्र पाषाण काल यानी चालकोलिथिक एज कहा जाता है, कैलकोलिथिक या चालकोलिथिक एज कहते हैं। यहां पर जो उपकरण है वो किसके बनने लगे, उपकरण यहां पर तांबा बनने लगा, प्लस यहां पर पत्थर के उपकरण बनने लगे, इसलिए इसको ताम्र पाषाण काल कहा गया। इसका मतलब है यह काल विभाजित हो गया। अब मनुष्य केवल पत्थरों के उपकरणों का प्रयोग नहीं कर रहा है, बल्कि धातु के उपकरणों का भी प्रयोग करने लगा। अगर आपसे यह प्रश्न पूछ दिया जाए कि मनुष्य के द्वारा प्रयुक्त पहला धातु कौन सा था, यानी मनुष्य ने किस धातु का सबसे पहले प्रयोग किया, अगर यह प्रश्न पूछ दिया जाए तो आप क्या करेंगे? क्या इसके लिए आपको रटने की जरूरत होगी? तो बिल्कुल ही नहीं होगी, क्योंकि यहां पर स्पष्ट लिखा हुआ है, पहली बार इतिहास में अगर चर्चा हुई है तो वह कॉपर की हुई है, तांबे की हुई है। आसानी से समझ सकते हैं कि मनुष्य के द्वारा, देखो यहां कहीं नहीं लिखा हुआ है कि मनुष्य के द्वारा सबसे पहले तांबे के उपकरण का प्रयोग किया गया है, लेकिन प्रश्न तो पूछा गया है और प्रश्न यहीं से निकल करके सामने आ जाएगा या कॉपर का प्रयोग सबसे पहले करता है। फिर हम देखते हैं यहां पर ताम्रपाषाण काल के बाद आता है आपका कांस्य काल आ जाता है। कांस्य काल यानी ब्रॉन्ज एज, ब्रॉन्ज एज हो जाता है, ब्रॉन्ज एज हो जाए यानी कांसा। अब कांसा और तांबे में फर्क क्या आ गया?
कांसे और तांबे में कुछ फर्क होगा ना, वह भी देखने में पीला, यह भी देखने में पीला। तो कांस्य काल को हम ताम्रपाषाण काल के बाद क्यों रखते हैं? इसलिए रखते हैं कि कांसा स्वतंत्र धातु नहीं है। कांसा क्या है? स्वतंत्र धातु नहीं है, बल्कि यह मिश्रित धातु है। कैसे बनता है? तांबा प्लस टीन से बनता है। अब हमारे जो पूर्वज थे वो इतने सफल हो गए कि तांबा तो प्रयोग करते ही करते थे, तांबे के साथ टीन को मिलाकर के उसने एक नई धातु का विकास कर लिया। इसके लिए उसको जमीन का स्तर नहीं खोदना पड़ा। अगर हम लोहे की खोज करते तो हमारे लिए विशेषज्ञता की आवश्यकता थी कि लोहा इस स्तर पर नहीं मिलता है, बॉक्साइट के हम अयस्क को पिघला करके फिर लोहा प्राप्त करते हैं। लोहा बनाने में तो दिक्कत थी, लेकिन यह तांबा इसी सतह पर मौजूद है और टीन भी इसी सतह पर मौजूद है, दोनों को इसने मिला दिया तो क्या हो गया? तांबा और टीन मिला करके कहां हो गया? कांसा बन गया, कांस्य धातु बन गया। और यह धातु एक नया था, चूंकि जब मानव पहली बार तांबे के धातु का प्रयोग करता है उस समय की स्थिति अलग थी, लेकिन अब मानव एक नए धातु का प्रयोग करने लगा तो स्थिति थोड़ी सी अलग हो गई, तो हमारा टॉपिक भी बदल जाएगा। ये क्या हो जाएगा? ताम्रपाषाण काल के बाद कांस्य काल हो जाएगा। और फिर यहां पर लास्ट में हमारा आगा लौह काल। लौह काल का मतलब है लोहे के उपकरणों के प्रयोग का काल, उपकरणों का यहां पर प्रयोग हो जाएगा। एक काल ऐसा आया कि मानव विकास करते करते जब तांबा पहले पहले पत्थर का यूज करता है, फिर तांबे का यूज करने लगता है, तांबा और टीन मिलाकर के वह कांसा बना लेता है और कांसा बना करके फिर वह लोहे का भी प्रयोग करने लग जाता है। तो धातु के प्रयोग की यह अंतिम अवस्था होगी। यानी जब हम इतिहास का विभाजन करते हैं पूरा पाषाण काल से लेकर के यह लौह काल तक आकर के समाप्त हो जाता है। इसी बीच में बहुत सारे कालखंड और भी आते चले जाएंगे। तो जब पहला अध्ययन हमारा होता है, यहां पीछे से चलते हैं टॉपिक सब टॉपिक में, यहां जब पहला अध्ययन हम शुरू करते हैं तो इतिहास का अध्ययन आवश्यक क्यों यह देखते हैं, सोर्स ऑफ हिस्ट्री देखते हैं, क्योंकि यहां पर लॉट ऑफ क्वेश्चंस आते हैं। और जब टॉपिक में एंट्री करते हैं तो यहां पर हमें पाषाण काल, फिर लौह काल, ताम्र ताम्र पाषाण काल, फिर कांस्य काल, फिर लौह काल के रूप में हमें समझना होता है। यानी पाषाण काल का अगला विकास क्रम यही हो जाएगा। अब आगे आते हैं, सभ्यता के अंदर एंट्री करते हैं और यह आपका हो जाता है, चूंकि ये गड़बड़ हो जाएगा, जहां से लास्ट था यहां से लेता हूं, फिर यहां लेंगे। अब जो टॉपिक आपका हो जाएगा वह हो जाएगा हड़प्पा सभ्यता। यह तो समझना आपके लिए आसान है, हड़प्पा सभ्यता का यह टॉपिक हो जाएगा। फिर आपका टॉपिक हो जाएगा यह यहां पर आकर के वैदिक काल का हो जाएगा। वैदिक काल, वैदिक काल में प्लस यहां पर आप उत्तर वैदिक काल को भी रख सकते हैं।
उत्तर वैदिक काल को भी यहां रख सकते हैं। फिर टॉपिक आपका हो जाएगा, क्योंकि सभी से प्रश्न यहां पर पूछे जा चुके हैं। 600 बीसी को रख सकते हैं, जिसको हम महाजनपद काल कहते हैं, महाजनपद काल कहेंगे, यह भी आपका टॉपिक होगा। फिर टॉपिक आपका हो जाएगा आ, यह मौर्य काल, मौर्य काल। फिर टॉपिक आपका हो जाएगा और वह हो जाएगा मौर्योत्तर काल, मौर्योत्तर काल हो जाएगा। और देन फिर यहां पर टॉपिक आपका हो जाएगा आ, आपका गुप्त काल। ध्यान रखिएगा, गुप्त काल के अंदर या मौर्योत्तर काल के अंदर, मौर्य काल के अंदर, 600 बीसी के अंदर बहुत सारे यहां पर सब टॉपिक भी होंगे। जैसे यहां पर आप 16 महाजनपद पढ़ेंगे, 16 महाजनपदा की चर्चा यहां पर आपको करनी होगी, क्योंकि ये टॉपिक है, टॉपिक मैंने लिखा दिया समय बचाने के लिए। फिर इसका सब टॉपिक में हर टॉपिक के साथ डिफाइन करता हुआ चलूंगा। गुप्त काल हो गया, और जो टॉपिक हो जाएगा यह हो जाएगा आपका गुप्तोत्तर काल। गुप्तोत्तर काल का मतलब होता है कि यहां पर राजपूत काल भी साथ आएगा, गुप्तोत्तर काल हो जाएगा, गुप्तोत्तर काल। एक और टॉपिक यहीं पर लेंगे जिसको कहा जाएगा पूर्व मध्यकाल, यानी प्री मेडिवल हिस्ट्री। पूर्व मध्य काल को पढ़ेंगे, जिसमें आपको मुख्यतः जो हो जाएगा चोल हो जाएगा, फिर यहां पर राजपूत राज्य हो जाएगा, और फिर एक हो जाएगा कश्मीर का राज्य, कश्मीर का राज्य। ये तीनों इसमें आ जाएंगे पूर्व मध्यकाल में। पूर्व मध्यकाल को हम क्या कहते हैं? Pre medieval history, medieval history यहां पर कहते हैं। अब ये सब क्या है, प्री मेडिवल हिस्ट्री क्यों कहते हैं, पूर्व मध्यकाल क्यों कहेंगे, पुरापाषाण काल क्यों कहेंगे, मध्य पाषाण काल क्यों कहेंगे, ये सब सारा टॉपिक का आ, के अंदर का विषय है, जिस पर कि मैं कल जब क्लास में आता हूं तो आपके लिए सारा कवर करता हुआ चलूंगा। एक एक टॉपिक को देखेंगे। ये सारा जो सारा है ना, ये आपका केवल प्राचीन भारत का है, ध्यान रखिएगा, ओनली प्राचीन भारत, ओनली क्या होगा, एंशिएंट हिस्ट्री, हिस्ट्री होगा, यानी केवल प्राचीन भारत होगा। केवल प्राचीन भारत का अभी आपने आ, आपको मैंने यहां पर टॉपिक और सब टॉपिक बताया है। डेली क्लास होती है यह मंडे टू सैटरडे, और यह होगी nine to ten thirty A M तक यह क्लास होगी डेली, ध्यान रखिएगा, मंडे टू सैटरडे। इसी बीच में टेस्ट भी होगा। जैसे ही एक टॉपिक समाप्त होता है वैसे ही मैं प्रासंगिक जितने भी प्रश्न बन सकते हैं, जितने भी मैक्सिमम क्वेश्चन बन सकते हैं, वह सभी क्वेश्चन आपको यहां पर मैं करवा दूंगा। चाहे वो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हो, चाहे मॉडिफाइड प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हो, या फिर वह क्वेश्चन नया क्यों नहीं हो जिसको कि मैं बना करके आपके सामने देने वाला हूं। यह है आपके परीक्षा की योजना, जिसे कि आपके साथ मुझे डिस्कस करना है लगातार। याद रखिएगा, पांच तारीख है आज, पांच तारीख शिक्षक दिवस का दिन है, और आज से इस बैच का आगाज होता है। और जो अधिकारी बैच है, अधिकारी बनाने के संदर्भ में यह बैच हम लोग लेकर के चल रहे हैं। आर ओ ए आर से शुरू करते हैं, लेकिन आप यहां पर संतुष्ट मत होना।
आपको जाना है यूपीएससी तक, क्योंकि मैं असल में वही चीज देने के लिए आपको आया हूं। या तो बस एक ट्रेलर होगा आरओ और एआरओ, लेकिन मैं मान के चलता हूं कि इतिहास विषय में इत-, आपकी पकड़ इतनी बन चुकी होगी, इसके बाद का कोई भी एग्जाम अगर आप देना चाहें तो आप दे सकते हैं। पैरेलली एक कोशिश की जा रही है यह भी कि जो आपका सिविल सेवा वाला चैनल है वहां पर आपके लिए कुछ करंट अफेयर्स या इस टाइप के विशेषज्ञ चीज़ों को वहां पर प्रस्तुत किया जाए। जो भी आपके फैकल्टी है यानी पूरी टीम है वह यही काम करती है। एक नई टीम लाने की जरूरत इसीलिए पड़ी थी ताकि वह डेवलप कर सके अपने आप को सिविल सेवक, मतलब आपको सिविल सेवक के रूप में डेवलप कर सके। यह पहला चरण है, इसमें आप सफल हो जाते हैं, फिर भी आपको संतुष्ट नहीं होना है। आपको क्या करना है, यहां से अगला चरण जो है यूपीपीसीएस का उसमें शिफ्ट करना है और वहां से जो अगला चरण होगा वहां पर आपको शिफ्ट करना है। ध्यान रखिएगा बिल्कुल। आ, अंकित सर का आज स्वागत कीजिए और शिक्षक दिवस के दिन इनको मैं बहुत शुभकामना देता
सर बहुत बहुत धन्यवाद। और एक दिवस का दिन है तो मेरा भी मन किया बच्चों के सामने आने। सर की क्लास में मैं लगातार बना रहा और मैं नहीं, नवीन सर भी लगातार, और हम आपके कमेंट्स भी देखते रहे। बहुत सारे बच्चे सोच रहे थे सर क्वेश्चन से शुरुआत कर दिया, बहुत सारे बच्चों के कमेंट थे बेसिक से कुछ पढ़ाया ही नहीं। बच्चे सर ने आपको आज क्वेश्चंस दिखाए हैं कि आर ओ ए आर ओ में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, और जब तक आपको पता नहीं होगा कि क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं तो शायद आप उतना अच्छा मतलब उस लहजे की तैयारी कर नहीं पाओगे। ये एक टीचर का बेसिक दायित्व है कि वो अपने बच्चों को ये पहले बता दे कि क्वेश्चंस किस तरह के हैं, ठीक है। बाकी कल ये एकदम बेसिक से थ्योरेटिकल वाइज जिस तरह से आप हिस्ट्री पढ़ना चाहते हो वो उसी तरीके से पढ़ाएंगे। आज की क्लास आपके क्वेश्चंस का लेवल बताने के लिए थी, आप ऐसे मान सकते हो, ठीक है। बाकी सर आ, क्लास आज मुझे लग रहा है ख़त्म होने वाली होगी अब, ठीक है।
हूँ। कंक्लूड। बस वही मैं चाह रहा था कि आप कम से कम ये समझें कि मानक क्वेश्चन क्या है। जनरली क्या होता है, दिमाग में आ जाता है कि R O A R O exam देना है, क्या है एग्जाम। ऐसा नहीं है। जब मैंने पहली बार क्वेश्चन देखा तो मुझे भी ये एहसास हुआ था कि ये साधारण सा एग्जाम है। सर मैंने आपको कहा भी था कि शायद इसमें मेरी जरूरत होगी नहीं, लेकिन जब मैंने क्वेश्चन के मानक को देखा, जब मैंने क्वेश्चन के मानक को देखा मुझे लगा कि यहाँ पर तो जरूरत है, और यही मैं आपको एहसास दिलाना चाहता था ताकि आप सीरियस हो जाए। मैंने पहले भी कहा है कि एक रुपया भी खर्च करते हैं वह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि आप उसके साथ समय भी दे रहे होते हैं। आप इस जिम्मेवारी का भाव महसूस करें, यही मैं क्वेश्चन दिखा करके आपको समझाने की कोशिश कर रहा था। कल से जो टॉपिक चलता है जैसे वो चलता है, वो टॉपिक और सब टॉपिक मैंने दे भी दिए हैं ताकि वो के हिसाब से चल।
जी जी। तो ठीक है बच्चों, आ, सर को आपने देखा ही है, और जो बच्चे कह रहे हैं सर बाइलिंगुअल तो बाइलिंगुअल भी होगा, और जो बच्चे कह रहे हैं कि सर थोड़ा कम समझ में आया तो कल से वो बेसिक क्लास है जो आपको ये बता देगी कि आपको कितना बेहतरीन टीचर इस बैच में दिए गए हैं, ठीक है। और सर यूपीपीसीएस यूपीएससी लेवल तक अगर आपको कभी भी आगे भी जरूरत पड़ती है तो वहाँ सत्रह अट्ठारह सालों का एक्सपीरियंस है। ऐसे ही सर को आपके बैच में नहीं रखा गया। बहुत बातें करने के बाद बहुत कुछ लगा कि हमें सर को की ज़रूरत ही बच्चों को पूरी, यानी आपके सिलेक्शन की जिम्मेदारी है तभी इनके ऊपर सौंपी गई है। बच्चे आप पूरी तरह से भरोसा करिए, Rojgar with Ankit पर आप जितना भरोसा करते हैं उससे भी आपका कभी भी मन नहीं टूटेगा, इतना मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं आपकी हम तक भरपूर पहुँच रही हैं। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो सर क्लास अब तो वाइंड अप करते हैं।
ठीक है, चलिए, थैंक यू वेरी मच। मैं कल मिलता हूं आपके साथ फिर सुबह नौ बजे और लगातार आप बने रहेंगे। वन एंड हाफ आवर्स की क्लास होती है डेली, आपकी मंडे टू सैटरडे होनी है। कल आप आइए, जो टॉपिक मैंने प्राचीन भारत का आपको बताया है, जो टॉपिक और सब टॉपिक बताया है, यहाँ से लेकर के आपको आगे बढ़ना है। कल से टॉपिक की शुरुआत आपकी हो जाती है। आज थोड़ा सा कंफर्टेबल होना आपके लिए ज़रूरी था। एक बार आप समझ लें कि जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो क्या आपके लिए उपयुक्त हैं या नहीं। एक बार क्लास की शुरुआत करते हैं, फिर धीरे धीरे सभी टॉपिक मैं, मुझे पता है कि मुझे क्या करना चाहिए और मैं आपके लिए वह करके ही दिखाऊंगा, इसका मैं जरूर आपसे वादा करूंगा। Bye and take care.